नमस्कार, Manu Delsaria classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे राजस्थान का सामान्य ज्ञान है, उससे संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन अभी तक जो आरपीएससी के द्वारा विभिन्न एग्जामों में पूछे गए हैं उन क्वेश्चनों का संग्रह है, जिसमें अपना पहला क्वेश्चन है कि हल्दी घाटी के युद्ध में किस मैदान में राणा प्रताप मुगल सेना से घिर गए थे? तो खमनोर गांव के रक्त तलाई के मैदान में। नेक्स्ट है कि स्वतंत्रता के समय राजस्थान किस श्रेणी का राज्य था? तो स्वतंत्रता के समय राजस्थान था बी श्रेणी का राज्य। नेक्स्ट है कि सेठ जमनालाल बजाज जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष कब बने थे? तो सेठ जमनालाल बजाज जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष बने थे 1938 में। नेक्स्ट है कि सिरोही, आबू व दिलवाड़ा तहसील मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले की मानपुरा तहसील का सुनेल टप्पा व अजमेर मेरवाड़ा क्षेत्र को राजस्थान में कब मिलाया गया था? तो इसको मिलाया गया था 1 नवंबर 1956 में। नेक्स्ट है कि सरिस्का में बाघों के विलुप्त होने की घटना की जांच हेतु केंद्र सरकार ने किसकी अध्यक्षता में कार्यदल बनाया? तो सुनीता नारायण की अध्यक्षता में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि संतरा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध राजस्थान का नागपुर है झालावाड़। झालावाड़ है राजस्थान में संतरा उत्पादन का प्रथम स्थान। श्री गोकुल भाई भट्ट किस प्रजामंडल से संबंधित थे? तो गोकुल भाई भट्ट थे सिरोही प्रजामंडल से। शाकंभरी माता का मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो सीकर में भरता है शाकंभरी माता का मेला। विलास सिंचाई योजना का संबंध है झालावाड़ से। नेक्स्ट है कि वह कौन सी फसल है जिसके उत्पादन व क्षेत्रफल दोनों दृष्टि से राजस्थान राज्य का देश में प्रथम स्थान है? तो उत्पादन में और क्षेत्रफल दोनों में है बाजरा, बाजरा राजस्थान में प्रथम। लोहा अयस्क से लोहा बनाने की प्राचीनतम भट्टियां कहाँ से मिली हैं? तो सुनारी से प्राप्त हुई हैं। नेक्स्ट है कि लेलटांस पुस्तक के रचयिता हैं, तो ले, लेलटांस पुस्तक के रचयिता हैं कन्हैया लाल सेठिया। रेगिस्तान में रेत के बड़े बड़े टीले जिनकी आकृति लहरदार होती है वह होते हैं धोरे। राव चंद्रसेन तथा अकबर की पहली भेंट कहाँ हुई थी? तो इन दोनों की पहली भेंट हुई थी नागौर में। नेक्स्ट है कि राज्यपाल विधान परिषद कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? तो राज्यपाल विधान परिषद में एक बटे छह सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। राजस्थान के किस भौतिक विभाग में सिंचाई मुख्यतः कुओं एवं नलकूपों से की जाती है? तो पूर्वी मैदानी भाग में ज़्यादातर सिंचाई कुओं और नलकूपों से की जाती है। राजस्थान सरकार के द्वारा निःशुल्क दवा योजना कब शुरू की गई है? तो 2 अक्टूबर 2011 में। और इसको वापस अभी जो गहलोत सरकार ने बजट पेश किया है इसमें भी निःशुल्क दवा योजना को शुरू किया गया है, मतलब लागू है कंटिन्यूस। राजस्थान राज्य हथकरघा विकास निगम लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ पर है तथा इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी जयपुर उन्नीस सौ चौरासी में, तो जयपुर में हुई है उन्नीस सौ चौरासी में।
नेक्स्ट है कि राजस्थान राज्य में फूलदानों, प्लेटों और मटकों के लिए कौन सी पोट्री विख्यात है? तो ब्लैक पोट्री है वो विख्यात है। राजस्थान राज्य में अभ्रक ईंटों का निर्माण होता है भीलवाड़ा में। नेक्स्ट है कि राजस्थान राज्य के झालावाड़ जिले का सिरोही क्षेत्र मध्य प्रदेश में कब मिलाया गया था? तो राजस्थान में जो झालावाड़ का सिरोही क्षेत्र है वो मध्य प्रदेश में मिलाया गया था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में। राजस्थान राज्य का पहला गांव जहां साइबर कियोस्क की स्थापना की गई है तो उसका नाम है काला डेरा। नेक्स्ट है कि राजस्थान में सांप्रदायिक सद्भाव का आदर्श ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पे है? तो अजमेर में स्थित है। नेक्स्ट है कि राजस्थान में संभागों और जिलों की संख्या है तो राजस्थान में सात तो संभाग हैं और तैंतीस जिले हैं। राजस्थान में वोल वोलस्टोनाइट कहाँ पाया जाता है? तो राजस्थान में जो वोल वोलस्टोनाइट है वो सिरोही और डूंगरपुर में पाया जाता है। राजस्थान में लालदासी संप्रदाय के प्रवर्तक थे संत लालदास जी। राजस्थान में रणकपुर के मंदिर का निर्माता कौन था? तो रणकपुर के मंदिर के निर्माता थे धन्ना सेठ। नेक्स्ट है कि राजस्थान में माता कुंडलिनी का मेला बैसाख सुदी पूर्णिमा को लगता है, चित्तौड़गढ़ में जगह है रासमी वहाँ पे। नेक्स्ट है कि राजस्थान में फंवारा सिंचाई कार्यक्रम का वास्तविक क्रियान्वयन की शुरुआत का सत्र था 2006-2007। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि राजस्थान में वोल्ड स्टोनाइट कहाँ पाया जाता है? तो सिरोही और डूंगरपुर में। राजस्थान में फंवारा सिंचाई कार्यक्रम का वास्तविक क्रियान्वयन की शुरुआत सत्र है 2006-2007। राजस्थान में प्रणामी संप्रदाय किसके द्वारा चलाया गया था? तो प्रणामी संप्रदाय चलाया गया था महामती प्राणनाथ के द्वारा। नेक्स्ट है कि राजस्थान में दाऊद बोहरा मुसलमानों का प्रमुख धार्मिक स्थान पीर फखरुद्दीन की दरगाह है गलिया कोट में। राजस्थान में चैतन्य महाप्रभु का संबंध है गौड़ीय संप्रदाय से और ये गौड़ीय संप्रदाय क्या है? वैष्णव भक्ति का मार्ग है। राजस्थान में खुंगाली आभूषण पहना जाता है गले में। राजस्थान में केंद्रीय विद्यालय कहाँ स्थित है? तो किशनगढ़ में है। राजस्थान में किस ग्रंथ में लालदासी संप्रदाय के उपदेश हैं? तो लालदासी संप्रदाय के उपदेश हैं वाणी में। राजस्थान में उदयपुर से छियासठ किमी दूर स्थित ऋषभ देव का मंदिर किन की आस्था का केंद्र है? तो सभी देवी देवताओं की आस्थाओं का केंद्र है, सभी आस्था का केंद्र है उदयपुर के से छियासठ किलोमीटर दूर स्थित है ये ऋषभ देव की जी का मंदिर। नेक्स्ट है कि राजस्थान में मिट्ठे शाह की दरगाह कहाँ पे है? तो गागरोन झालावाड़ में। राजस्थान में अघोरी के संबंध में सत्य है कि शमशान में रहने वाले लोग हैं वो कहलाते हैं अघोरी। राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा होती है बंगाल की खाड़ी के मानसून से। राजस्थान में लालनाथ जी संबंधित थे जसनाथ संप्रदाय से। राजस्थान में मिट्टी की खिलौने के लिए चर्चित जिला है नागौर। राजस्थान में वल्लभ संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो वल्लभाचार्य थे। राजस्थान में द्वितीय काशी नाम से प्रसिद्ध जिला है बूंदी।
राजस्थान में ताल छापर अभ्यारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है? तो काले हिरण के लिए। राजस्थान में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड किसे कहा जाता है? तो गोडावण का नाम है। राजस्थान में किस स्थान पर बौद्ध चैत्यालयों के अवशेष मिले हैं? तो बैराट है जयपुर में वहां पे। राजस्थान में अरावली पर्वतमाला की कितनी प्रतिशत लंबाई है? तो 80 प्रतिशत लंबाई है। राजस्थान में ढाई दिन का झोपड़ा कहाँ पे है? तो ढाई दिन का झोपड़ा है अजमेर में। राजस्थान के लोक संत पीपा के बचपन का नाम क्या था? तो लोक संत पीपा के बचपन का नाम था प्रताप सिंह। राजस्थान के मेवाड़ और बाड़मेर में पुरुषों का सामूहिक वर्ताकार नृत्य को क्या कहते थे? तो सामूहिक वर्ताकार नृत्य को कहा जाता था गैर नृत्य। नेक्स्ट है कि राजस्थान के नमक पर अंग्रेजी अधिकार स्थापित करने का सुझाव किसने दिया था? तो भरतपुर के रेजिडेंट वॉल्टर थे उन्होंने। राजस्थान के किस जिले से सर्वाधिक राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरते हैं? तो अजमेर से गुजरते हैं। राजस्थान के किस जिले की सीमाएं सर्वाधिक आठ जिलों से लगती हैं? तो पाली की लगती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि राजस्थान के किन दो जिलों में होकर करक रेखा गुजरती है? तो करक रेखा गुजरती है बांसवाड़ा और डूंगरपुर से। राजस्थान की सीमा किस राज्य से सर्वाधिक लंबाई लगाती है? तो वह है मध्य प्रदेश। राजस्थान की बनास नदी कहाँ से निकलती है? तो बनास नदी निकलती है खमनोर की पहाड़ी से। राजस्थान की किस नदी को मर्द नदी कहा जाता है? तो घग्गर नदी को कहा जाता है। राजस्थान का सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है? तो उसका नाम है झालावाड़। राजस्थान का सबसे गर्म स्थान है चूरू। राजस्थान का वह जिला जो अंतर्राज्यीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दोनों सीमाएं रखता है तो उसका नाम है श्री गंगानगर। राजस्थान का राजकीय खेल है बास्केटबॉल। राजस्थान का चरी नृत्य किस समाज की महिलाओं के द्वारा किया जाता है? तो चरी नृत्य किया जाता है गुर्जर जाति की महिलाओं के द्वारा। नेक्स्ट है कि राजस्थान का कौन सा दुर्ग कांचनगिरी के नाम से जाना जाता है? तो कांचनगिरी के नाम से जाना जाता है जालोर का दुर्ग। नेक्स्ट है कि राजस्थान एकीकरण का श्रेय किसे जाता है? तो सरदार पटेल को जाता है। रणथंभौर के चौहान वंश का संस्थापक कौन था? तो गोविंद राज थे। मोहम्मद गोरी व पृथ्वीराज चौहान के मध्य तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के मध्य तराइन का युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में। मेवाड़ हरिजन की स्थापना कब हुई थी? सन 1941 में। नेक्स्ट है कि मेव जाति से संबंध वाले संत हैं, तो लालदास जी हैं, वो मेव जाति से संबंधित हैं। मीराबाई के पति का नाम था भोजराज। मावठ क्या है? तो शीत ऋतु में राजस्थान में उत्तरी पश्चिमी चक्रवातों से होने वाली वर्षा है, उसे कहते हैं मावठ। नेक्स्ट है कि महाराणा राज सिंह ने औरंगजेब के विरुद्ध किससे विवाह किया था? तो महाराणा राज सिंह ने औरंगजेब के विरुद्ध किया था चारुमती से विवाह है।
नेक्स्ट है कि महामारू शैली का प्रचलन किसके शासनकाल में हुआ था? तो महामारू शैली का प्रचलन हुआ था गुर्जर प्रतिहार के शासनकाल में। मध्य अरावली क्षेत्र की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित चोटी का चोटी का नाम है तारागढ़ और तारागढ़ है अजमेर में। नेक्स्ट है कि भील एवं गरासियों को एकत्रित करने के लिए संप सभा की स्थापना किसने की थी? तो गोविंद गुरु ने स्थापना की थी संप सभा की। भारत पाकिस्तान के मध्य की अंतर्राष्ट्रीय रेखा का नाम है रेड क्लिफ रेखा। भरतपुर की जनता किसे शेर ए भरतपुर कहकर संबोधित करती है? तो शेर ए भरतपुर कहा जाता है गोकुल जी वर्मा को। नेक्स्ट है कि बैराठ राजस्थान के किस जिले में है? तो बैराठ पड़ता है जयपुर में। बिसलपुर बांध किस नदी पर स्थित है? बनास नदी पर। बीकानेर की स्थापना की थी राव बीकानेर चौदह सौ पैंसठ में। बाड़मेरी प्रिंट को किस नाम से जाना जाता है? तो बाड़मेरी प्रिंट को अजरक प्रिंट प्रिंट भी कहा जाता है। नेक्स्ट है कि बंदायूनी के अनुसार हल्दी घाटी का युद्ध कहाँ हुआ था? तो बंदायूनी के अनुसार हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था गोकुंदा में। प्रधानमंत्रियों में सबसे बड़ा कार्यकाल किनका रहा है? तो जवाहरलाल नेहरू का रहा है सोलह वर्ष नौ माह तेरह दिन। पेंजन नृत्य राजस्थान के किस क्षेत्र में प्रचलित है जो दीपावली के अवसर पर किया जाता है? तो राजस्थान के बागड़ क्षेत्र है उसमें प्रचलित है। पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी का नाम है बनास। पानी को ठंडा रखने के लिए बादला कहाँ बनाए जाते हैं? तो पानी को ठंडा रखने के लिए बादला बनते हैं जोधपुर में। पश्चिमी राजस्थान को अरावली पर्वतमाला से पृथक करने वाली समरेखा का नाम है पचास से पचास सेमी ये समरेखा होती है, वो राजस्थान और अरावली पर्वतमाला को पृथक करती है। समवर्षा रेखा नाम है पचास समवर्षा रेखा। पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी में किस तत्व की मात्रा सबसे अधिक होती है? तो कैल्शियम की अधिक होती है। निम्न में से पश्चिमी राजस्थान के जैसलमेर में होने वाली कृषि का नाम है तो पश्चिमी राजस्थान के जैसलमेर में जो कृषि की जाती है उसका नाम है खडीन। नैनूराम किस आंदोलन से संबंधित थे? तो बूंदी प्रजामंडल आंदोलन से संबंधित थे। देश के कुल अभ्रक उत्पादन में राजस्थान राज्य का कौन सा स्थान है? तो अभ्रक के उत्पादन में है तीसरा स्थान। दादू मोक्ष प्राप्ति के लिए आवश्यक समझते थे गुरु के द्वारा मार्गदर्शन को। तारागढ़ किला स्थित है अजमेर में। डूगजी व जवाहर जी का संबंध राजस्थान के किस जिले से है? तो ये दोनों थे सीकर से। झामर कोटड़ा क्षेत्र किस जिले में स्थित है? तो झामर कोटड़ा है उदयपुर में।
जैसलमेर क्षेत्र में बालू के टिब्बों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता था? तो भाकर कहते हैं। जिस नदी का जल किसी खुले महासागर में नहीं पहुँचता है तो उसका नाम है कांतली नदी। जसनाथ संप्रदाय के संस्थापक का नाम है जसनाथ जी। चौहानों का मूल स्थान माना किसे माना जाता है? तो चौहानों का मूल स्थान है सपादलक्ष। चित्तौड़गढ़ दुर्ग के जैन कीर्ति स्तंभ में उत्कीर्ण तीन अभिलेखों का स्थापनाकर्ता कौन था? तो उनका नाम है जीजा शाह। घोटिया अम्बा का मेला लगता है चैत्रबदी अमावस्या को। नेक्स्ट है कि गोगामेड़ी किस जिले में स्थित है? तो गोगामेड़ी है हनुमानगढ़ में। गंग नहर परियोजना का निर्माण कार्य कब समाप्त हुआ था? तो इसका समाप्त हुआ था 1927 में। कौन सी पर्वत श्रृंखला प्राकृतिक दृष्टि से राज्य को दो भागों में विभाजित करती है? तो अरावली पर्वत श्रृंखला ये शुरू होती है सिरोही से अलवर की ओर जाती हुई 470 किमी लंबी है। कोटा के महाराव भीम सिंह कौन सा संघ बनाना चाहते थे? तो ये हाड़ौती संघ बनाना चाहते थे। कुशाल माता का वह भव्य मंदिर जिसका निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया था कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है बदनौर में। नेक्स्ट है कि किस संप्रदाय की नागा और निहंग नाम की दो शाखाएँ राजस्थान में मिलती है? तो दादूपंथी संप्रदाय की नागा और निहंग ये दोनों शाखाएँ राजस्थान में मिलती हैं। किस लेख में परमारों की उत्पत्ति ऋषि वशिष्ठ के आबू यज्ञ से बताई गई है? तो किराडू का लेख है उसमें बताया गया है। किस प्रतिहार राजा के काल में प्रसिद्ध ग्वालियर प्रशस्ति की रचना की गई थी? तो भोज प्रथम के काल में। किस क्षेत्र में पीला इमारती पत्थर मिलते हैं? तो जैसलमेर में मिलते हैं पीला इमारती पत्थर। कालीबंगा की खुदाई में प्राचीन नगर के कितने स्तर पाए गए हैं? तो कालीबंगा की खुदाई में प्राचीन नगर के तीन स्तर पाए गए हैं। कर्नल जेम्स टोड के द्वारा समुद्र में फेंका गया शिलालेख कौन सा था? तो उसका नाम था मानमोरी का शिलालेख। नेक्स्ट है कि ओसिया में महावीर स्वामी को समर्पित जैन मंदिर का निर्माण किस राजा के काल में हुआ था? तो वत्स राज प्रतिहार के टाइम में हुआ था। नेक्स्ट है कि एक घर में एक साथ छह चूल्हे किस पुरातत्वीय स्थल से प्राप्त हुए हैं? तो आहड़ से प्राप्त हुए हैं। उदयपुर में गोकुंदा की पहाड़ी से कौन सी नदी निकलती है? तो उसका नाम है बेडच। इसरलाट कहाँ है? तो इसरलाट है जयपुर में। आहड़ सभ्यता को एक विशेष सभ्यता माना जाता है, वह सभ्यता कौन सी है? तो आहड़ सभ्यता है एक ताम्रयुगीन सभ्यता। आना सागर कहाँ स्थित है? तो आना सागर है अजमेर में। अलाउद्दीन खिलजी ने किस दुर्ग को जीतकर उसका नाम खेद खैराबाद रखा था? तो सिवाना दुर्ग को जीतकर उसका नाम बदल दिया था, उसका नाम लिखा था खैराबाद। अरावली की सबसे ऊँची चोटी है गुरु शिखर। नेक्स्ट है कि अजमेर के नाग पहाड़ से कौन सी नदी निकलती है? तो अजमेर के नाग पहाड़ से निकलती है लूणी नदी। अकबर ने चित्तौड़ पर कब आक्रमण कर कब्जा किया था? तो पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी में।
आरएनटी मेडिकल कॉलेज कहाँ स्थित है? तो आरएनटी मेडिकल कॉलेज है उदयपुर में। नेक्स्ट है कि तेतरवा संविधान संशोधन अधिनियम किससे संबंधित है? तो पंचायत व्यवस्था से संबंधित है। नेक्स्ट है कि अठारह की क्रांति के महान सेनानी तात्या टोपे ने राजस्थान में दूसरी बार कब प्रवेश किया था? तो दिसंबर अठारह में। चिड़िया टूक पहाड़ी पर कौन सा किला बना है? तो मेहरानगढ़ जोधपुर ये किला बना हुआ है चिड़िया टूक पहाड़ी पर। सिर सांटे रुख रहे तो भी सस्ते जान, किन्होंने कहा था? तो ये विचार थे जाम्भोजी के। मानगढ़ धाम स्थित है बांसवाड़ा में। बलवंत राय मेहता समिति का संबंध था प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण से। तगारी राजस्थानी भाषा में किसे कहा जाता है? तो तगारी होता है मजदूरों का औजार। ऊँट समारोह का आयोजन राजस्थान के किस जिले में होता है? तो ऊँट समारोह का आयोजन बीकानेर में होता है। नेक्स्ट है कि हल्दी घाटी को मेवाड़ का थर्मोपोली तथा दिवेर को मेवाड़ का मैराथन किसने कहा है? तो ये कहा जेम्स टोड ने। स्वतंत्रता के समय राजस्थान में कितने ठिकाने एवं कितनी रियासतें थी? तो उन्नीस तो रियासतें थी, तीन ठिकाने थे एवं अजमेर मार मेरवाड़ा का केंद्र शासित प्रदेश था। सेवन घास किस जिले में मुख्यतः पाई जाती है? तो सेवन घास पाई जाती है जैसलमेर में। सिरोही के किस शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि की थी? तो उनका नाम था शिव सिंह। नेक्स्ट है कि सर्वहितकारी पत्रिका बूंदी से कब प्रकाशित हुई थी? तो अठारह सौ निवासी में सर्वहितकारी पत्रिका है वो प्रकाशित हुई थी। नेक्स्ट है कि संयुक्त राजस्थान का नाम नाम कब अंगीकृत किया गया था? तो संयुक्त राजस्थान का नाम 26 जनवरी 1950 को। श्री तेजाजी धाम सुरसुरा राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो तेजाजी धाम है जिसका नाम है सुरसुरा, ये स्थित है अजमेर में। शाहजहां के साले सलावत खां की हत्या किसने की थी? तो अमर सिंह राठौड़ ने हत्या की थी। विश्नोई पंथ का प्रवर्तन करने वाले जाम्भोजी किसके अवतार माने जाते हैं? तो जाम्भोजी हैं वो विष्णु के अवतार माने जाते हैं। वह कौन से लोक देवता हैं जिनकी आराधना इसलिए की जाती है क्योंकि उन्होंने गुजरों की गायों को मेवों से छुड़ाने हेतु जीवन की आहुति दी थी? तो उनका नाम है तेजाजी। लोहा खनिज की दृष्टि से राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? तो चौथा स्थान है। नेक्स्ट है कि लूणी नदी का उद्गम स्थल कहाँ पे है? तो लूणी नदी का उद्गम स्थल है स्थल है आना सागर। रेगिस्तान में रेत के विशाल लहरदार टीलों को क्या कहा जाता है? तो उन्हें कहा जाता है धोरे। राष्ट्रकूट शासक ध्रुव ने किस गुर्जर प्रतिहार शासक के दक्षिण विजय अभियानों पर रोक लगाई? तो उनका नाम है महेंद्रपाल प्रथम। राजस्थान के राज्य पशु चिंकारा को राज्य पशु कब घोषित किया गया था?
तो उन्नीस सौ इक्यासी में। राजा नागभट प्रथम का राजवंश कौन सा है? तो राजा नागभट प्रथम का राजवंश है गुर्जर प्रतिहार। राजस्थान सरकार के द्वारा संचालित राजकीय लवण स्रोत कहाँ पर स्थित है? तो राजस्थान सरकार के द्वारा संचालित राजकीय लवण है वो डीडवाना व पंचबदरा, इन दो जगहों पर स्थित है। राजस्थान व भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? तो उसका नाम है सांबर। राजस्थान राज्य में बालू का स्तूप वाले क्षेत्रों में मिट्टी पाई जाती है। तो बालू का स्तूप जहाँ पे वहाँ पे पीली भूरी बलुई मिट्टी पाई जाती है। राजस्थान राज्य में अमूल्य नीर योजना का संबंध है बूंद बूंद एवं फंवारा सिंचाई से। नेक्स्ट आता है अपना क्वेश्चन कि राजस्थान राज्य के दक्षिणी पूर्वी पहाड़ी क्षेत्रों में आदिवासी लोगों के द्वारा की जाने वाली खेती को कहा जाता है वालरा। नेक्स्ट है कि राजस्थान राज्य का प्रसिद्ध परबतसर पशु मेला किस जिले में भरता है? तो परबतसर पशु मेला भरता है नागौर में। राजस्थान में शीशे की सबसे बड़ी खान कहाँ स्थित है? तो राजस्थान में शीशे की सबसे बड़ी खान स्थित है जावर में। राजस्थान में सचिया माता का प्राचीन सूर्य मंदिर स्थित है ओसियां में। राजस्थान में शरीर के अंग व संबंधित आभूषण का कौन सा युग्म असंगत है? तो इसमें कान बोरडा ये असंगत है, कान में पहनी जाती है कुंडली, बोरडा पहना जाता है सिर में। राजस्थान में लालदासी संप्रदाय के मानने वाले अधिकतर लोग सामान्यतः किन जिलों में हैं? तो ये पाए जाते हैं अलवर और भरतपुर में। राजस्थान में रानी सती का मेला कहाँ लगता है? तो झुंझुनू में है। राजस्थान में माता कुंडलिनी का मेला भरता है रासमी गांव चित्तौड़गढ़ में। राजस्थान में फेल्सपार कहाँ पाया जाता है? तो फेल्सपार है वो अजमेर, ब्यावर और भी अजमेर में है ब्यावर, वहाँ पे और भीलवाड़ा में पाया जाता है। राजस्थान में परिणामी संप्रदाय के उपदेश किसमें संकलित हैं? तो इसके उपदेश संकलित हैं कुल जे स्वरूप में। राजस्थान में दामिनी, तावित, मेमन, फेणी, सांकली आदि आभूषण संबंधित होते हैं। ये दोनों सिर व मस्तिष्क से संबंधित हैं। राजस्थान में छप्पनिया अकाल किस वर्ष पड़ा था? उन्नीस सौ छप्पन के विक्रमी संवत में पड़ा था। राजस्थान में गधों का मेला लगता है लूणियावास में। राजस्थान में केंद्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थापित है? तो सेवर भरतपुर में है। राजस्थान में किस जिले में सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं? तो सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं उदयपुर में। राजस्थान में औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष है 2001। राजस्थान में रामद्वारा संबंधित है रामसनेही संप्रदाय के प्रार्थना स्थल से। राजस्थान में अलग पच्चीसी तथा परमार्थ विचार जैसे ग्रंथों के लेखक कौन से संत हैं? तो उनका नाम है चतुर सिंह जी। राजस्थान में सर्वाधिक शुष्क जलवायु वाला जिला है जैसलमेर। राजस्थान में वर्षा का औसत लगभग कितने सेंटीमीटर होता है? तो सत्तावन से अट्ठावन सेंटीमीटर। राजस्थान में मिट्टी को उड़ने से रोकने का मरुस्थलीय क्षेत्र में सर्वोत्तम उपाय है वृक्षों की पट्टी लगाना। राजस्थान में बीहड़ भूमि का सर्वाधिक विस्तार किस जिले में है? तो यह सवाई माधोपुर में। राजस्थान में नवविवाहितों और बालिकाओं के द्वारा बनाए जाने वाला त्योहार कौन सा है? तो वो है तीज का त्योहार। नेक्स्ट है कि राजस्थान में तेरहपंथी संप्रदाय के संस्थापक कौन है? तो उनका नाम है भीमक जी ओसवाल। नेक्स्ट है कि राजस्थान में चंबल नदी का प्रवेश सर्वप्रथम किस जिले में होता है? तो राजस्थान में चंबल नदी का प्रवेश होता है चित्तौड़गढ़ में। राजस्थान में कृषक के लिए सर्वाधिक लाभकारी मिट्टी है बलुई दोमट। राजस्थान में अरावली श्रृंखला की समुद्र तल से ऊंचाई है 930 मीटर। राजस्थान में पृथ्वीराज रासो की रचना किसने की थी? तो पृथ्वीराज रासो की रचना की थी चंद्र बरदाई ने। राजस्थान के वल्लभ संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल है नाथद्वारा। नेक्स्ट है कि राजस्थान के रणकपुर जैन मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो रणकपुर जैन मंदिर का निर्माण करवाया था धरण शाह ने। नेक्स्ट है कि राजस्थान के पश्चिमी भाग में पाए जाने वाला सर्वाधिक विषैला सर्प का नाम है पीवना सर्प। नेक्स्ट है कि राजस्थान की किस लोक देवताओं ने मुस्लिम आक्रमणकारी मोहम्मद गजनवी के साथ में युद्ध किया था? तो उनका नाम है गोगा जी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि राजस्थान के किस जिले में अग्नि अवरोधक ईंटों का निर्माण किया जाता है? तो अग्नि अवरोधक ईंटों का निर्माण किया जाता है बीकानेर। राजस्थान के किस अभिलेख से चार प्रमुख वर्णों के विभाजन की जानकारी प्राप्त होती है? तो ओसिया लेख है जो 1956 में। राजस्थान के किस अभिलेख से चार प्रमुख वर्णों के विभाजन की जानकारी प्राप्त होती है? तो ओसिया लेख है 1956 ईस्वी। नेक्स्ट है कि राजस्थान की सीमा किस राज्य से सर्वाधिक लंबाई रखती है? तो मध्य प्रदेश से रखती है। राजस्थान की बारहमासी नदियाँ कौन सी हैं? तो बारहमासी नदियाँ हैं चंबल और माही। राजस्थान की कोबड़पट्टी कहा जाता है तो नागौर अजमेर वाला जो पार्ट है उसे कहा जाता है राजस्थान की कोबड़पट्टी। राजस्थान का सर्वाधिक शुष्क स्थान कौन सा है? तो फलोदी जोधपुर है। राजस्थान का सबसे गर्म जिला है चूरू। राजस्थान का वह मेला जो कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को भरता है तो पुष्कर का मेला। राजस्थान का राज्य गीत कौन सा है? तो केसरिया बालम है। राजस्थान का दिलवाड़ा मंदिर किस धर्म के अनुयायियों का धार्मिक स्थल है? तो जैनियों का धार्मिक स्थल है। नेक्स्ट है कि राजस्थान का कौन सा भू आकृति भाग सबसे कम क्षेत्रफल में विस्तृत है? तो अरावली पर्वतीय क्षेत्र। राजस्थान एकीकरण के कौन से चरण में जयपुर व जोधपुर रियासत शामिल हुई थी? तो जयपुर और जोधपुर शामिल हुए थे चौथे में। रणथंभौर के हमीर के विरुद्ध किस मुस्लिम सेना नायक ने खिलजी सेना का नेतृत्व किया था? तो उलूग खान ने नेतृत्व किया था। नेक्स्ट है कि मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को कब पराजित किया था? तो मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को तराइन के द्वितीय युद्ध में पराजित किया था।
नेक्स्ट आता है कि मेवाड़, बांगड़ और आसपास के क्षेत्रों के भीलों में सामाजिक सुधार के लिए लसोड़िया आंदोलन का सूत्रपात किसने किया था? तो लसोड़िया आंदोलन का सूत्रपात किया था मावजी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि मेवाड़ का अंतिम रावल राजा कौन था? तो मेवाड़ का अंतिम राजा था रतन सिंह। मुंडियार की ख्यात में किसका वर्णन है? तो मुंडियार की ख्यात में वर्णन है मारवाड़ के राठौड़ शासकों का। माही नदी की सहायक नदियाँ हैं चाप, ओराई, एरन और एराव। ये माही नदी की सहायक नदियाँ हैं। महारानी कॉलेज कहाँ पर स्थित है? तो महारानी कॉलेज है जयपुर में। महाराणा कुंभा की विजयों और विरोधों की जानकारी कहाँ से मिलती है? तो इनकी हमें जानकारी मिलती है रणकपुर प्रशस्ति में। नेक्स्ट है कि मध्य प्रदेश की जानापाव पहाड़ी से कौन सी नदी निकलती है? तो जानापाव पहाड़ी से निकलती है चंबल नदी। भील जाति के लोगों के द्वारा पहाड़ी ढालों के वनों को जलाकर खेती करना कहलाता है चीमाता। नेक्स्ट है कि भारत में खारे पानी की दूसरी सबसे बड़ी झील है सांबर झील। किस जिले में अवस्थित है? तो सांबर है जयपुर में। नेक्स्ट है कि भाखड़ा नांगल परियोजना कब प्रारंभ की गई थी? तो भाखड़ा नांगल परियोजना प्रारंभ की गई थी प्रथम योजना से पहले। बांकीदास री ख्यात में किस रियासत के शासकों का वर्णन है? तो बांकीदास री ख्यात में है जोधपुर के शासकों का वर्णन। नेक्स्ट है कि बुझे हुए रंगों का अधिक प्रयोग किस शैली में हुआ है? तो बुझे हुए रंगों का अधिक प्रयोग हुआ है नागौर शैली में। बीकानेर के प्रसिद्ध किले के निर्माणकर्ता किसे कहा जाता है? तो बीकानेर के प्रसिद्ध किले का निर्माण करते हैं राय सिंह। नेक्स्ट है कि बाणगंगा राजस्थान के किन तीन जिलों में बहती है? तो बाणगंगा बहती है जयपुर, दौसा एवं भरतपुर में। बनास नदी का उद्गम स्थल है खमनोर, राजसमंद। नेक्स्ट है कि प्रसिद्ध आदिवासी मेला बणेश्वर राजस्थान के किस जिले में आयोजित होता है? तो बणेश्वर है डूंगरपुर में। पांच सांस्कृतिक युगों के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो पांच का सांस्कृतिक युगों के अवशेष प्राप्त हुए हैं नोह में। नोह अपनी सभ्यता है, नोह में प्राप्त हुए हैं। पूर्व पूर्व हड़प्पाकालीन ताम्रयुगीन सभ्यता के अवशेष कहाँ प्राप्त हुए हैं? तो पूर्व हड़प्पाकालीन ताम्रयुगीन सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं गणेश्वर से। नेक्स्ट है कि पानीपत के तृतीय युद्ध के समय जाट शासक सूरजमल की क्या भूमिका थी? तो वह युद्ध से अलग रहा था सूरजमल। पश्चिमी रेगिस्तान की सबसे लंबी नदी है बनास नदी। पंडित नैनूराम शर्मा कौन से प्रजामंडल आंदोलन के प्रसिद्ध नेता थे? तो कोटा प्रजामंडल आंदोलन के प्रसिद्ध नेता नेता थे पंडित नैनूराम शर्मा।
नेक्स्ट है कि निम, निम्न में से पोंग बाँध राजस्थान में किस नदी पर बनाया गया है? तो पोंग बाँध है व्यास नदी पे। नेक्स्ट है कि नरपति, अश्वपति, गणपति, हालगुरु आदि की उपाधियाँ किस मेवाड़ के महाराणा की थी? तो नरपति, अश्वपति, गणपति और हालगुरु कहा जाता था कुंभा को। देश में एस्बेस्टोस का सर्वाधिक उत्पादन होता है राजस्थान में। नेक्स्ट है कि दादूपंथी संप्रदाय की प्रमुख गद्दी स्थित है नरेना जयपुर में। नेक्स्ट है कि तेजाजी की घोड़ी का क्या नाम था? तो तेजाजी की घोड़ी का नाम था लीलन। ढोल नृत्य किस क्षेत्र में किया जाता है? तो ढोल नृत्य किया जाता है जालोर में। झालावाड़ व गागरोन किस नदी के किनारे बसे हुए हैं? तो ये काली सिंध नदी के किनारे बसे हुए हैं। जैसलमेर जिले में प्राकृतिक गैस के नए विशाल भंडार कहाँ मिले हैं? तो भंडार मिले हैं डांडेवाला में। नेक्स्ट है कि जीण माता मंदिर कहाँ स्थित है? तो जीण माता मंदिर है सीकर में। नेक्स्ट है कि जन जसनाथी संप्रदाय की मुख्य गद्दी किस राजस्थान में स्थित है? तो वो है राजस्थान में स्थान है बीकानेर, वहाँ पे है जसनाथी संप्रदाय की मुख्य गद्दी। नेक्स्ट है कि छठी शताब्दी के द्वितीय चरण में पश्चिमी राजस्थान का क्षेत्रफल कहलाता था, तो उसे कहते थे गुर्ज गुर्जरता। चीनी यात्री हेनसांग की यात्रा के समय भीनमाल में कौन सा वंश शासन कर रहा था? तो चावड़ा राजपूत है वो शासन कर रहा था। नेक्स्ट है कि चंपानेर की संधि मालवा और गुजरात के शासकों ने संयुक्त रूप से मेवाड़ के किस शासक के विरुद्ध की थी? तो वो की थी महाराणा कुंभा के विरुद्ध में। नेक्स्ट है कि गोकुंदा और कुंभलगढ़ के मध्य का भाग कहलाता है बोराट का पठार। नेक्स्ट आता है कि गंग नहर से सर्वाधिक सिंचाई राजस्थान में किस जिले में होती है? तो गंग नहर से होती है गंगानगर में। कौन सी मिट्टी कपास की मिट्टी कहलाती है? तो काली मिट्टी है वो कपास की मिट्टी कहलाती है। नेक्स्ट है कि कोटा महाराव जालिम सिंह के मध्य मांगरोल का युद्ध कब हुआ था? तो मांगरोल का युद्ध हुआ था एक अक्टूबर 1821 में। कृषि महाविद्यालय लालसोट किस जिले में स्थित है? तो कृषि महाविद्यालय लालसोट है वो है दौसा में। किस स्थल के उत्खनन में इंडो यूनानी शासकों के 28 सिक्के मिले हैं? तो विराटनगर में प्राप्त हुए हैं। किस लोक देवता कामड़िया पंथ की स्थापना की थी? तो बाबा रामदेव जी ने की थी कामड़िया पंथ की स्थापना। किस प्रतिहार शासक के समय प्रतिहारों की शक्ति चरम पर थी? तो मिहिर भोज के टाइम में। किस खेल को 1948 में राजस्थान का राज्य खेल घोषित किया गया है? तो बास्केटबॉल को घोषित किया गया है। कालीबंगा की सभ्यता किस नदी के किनारे फैली थी? तो सरस्वती नदी के किनारे। कर्नल जेम्स टोड ने किस पर्वत चोटी को संतों का शिखर कहा है? तो गुरु शिखर को कहा है। करतियासर में गुरु जसनाथ जी स्मृति में किए जाने वाले नृत्य का नाम क्या है? तो उसका नाम है अग्नि नृत्य।
एक राठौड़ सरदार ने राजस्थान में सर्वप्रथम ऊँट का प्रयोग किया और गोरक्षा भी की, वह कौन थे? तो उनका नाम है पापूजी। नेक्स्ट है कि उदयपुर में स्थित अरावली पर्वत में तस्तरी नुमा पहाड़ियों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? तो उदयपुर में अरावली पर्वत की जो तस्तरी नुमा पहाड़ियाँ हैं उनको गिरवा कहा जाता है। नेक्स्ट है कि ईसाई समाज के लोग ईसा मसीह का जन्म किस अवसर पर मनाते हैं? तो क्रिसमस के टाइम में मनाते हैं। नेक्स्ट है कि इंदिरा गांधी नहर परियोजना के सात लिफ्ट नहर है, इनमें से सबसे लंबी लिफ्ट नहर का नाम है कंवर सेन लिफ्ट नहर। नेक्स्ट है आबू एवं दिलवाड़ा तहसीलों का राजस्थान में विलय एकीकरण के किस चरण में हुआ था? तो सातवें चरण में हुआ था। अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ विजय के उपरांत चित्तौड़गढ़ का नाम बदलकर क्या रख दिया था? तो उसका नाम बदलकर रख दिया था खिजराबाद। नेक्स्ट है अरावली के किस भाग में रेतीली मिट्टी पाई जाती है? तो पश्चिमी भाग में रेतीली मिट्टी पाई जाती है। अजमेर में आनासागर झील किसने बनवाई थी? तो आनासागर भी झील बनवाई थी आनाजी ने। अकबर ने जब पंद्रह सौ सड़सठ में चित्तौड़ पर आक्रमण किया उस समय मेवाड़ का महाराणा कौन था? तो मेवाड़ के महाराणा थे उदय सिंह। नेक्स्ट है कि आरटीयू राजस्थान टेक्निकल यूनिवर्सिटी कहाँ स्थित है? तो राजस्थान टेक्निकल यूनिवर्सिटी स्थित है कोटा में। खम्भों की छतरी राजस्थान में किस जिले में स्थित है? तो खम्भों की छतरी है अलवर में। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में फांसी फांसी पर चढ़ने वाला पहला राजस्थानी व्यक्ति कौन था? तो उनका नाम था अमरचंद बांडिया। नेक्स्ट है कि ढोला मारू रा दूहा के लेखक कौन है? तो ढोला मारू रे दूहा के लेखक हैं कवि कल्लोल। नेक्स्ट है कि हकरा राजस्थान की किस नदी के मैदानी क्षेत्र के नाम से जाना जाता है? तो घग्गर नदी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है कि मूमल किस शैली का प्रमुख चित्र है जो वहाँ के राम प्रसादों की प्रमुख शोभा है? तो जैसलमेर शैली का प्रमुख है। नेक्स्ट है कि बातारी फुलवारी की रचना किसने की है? तो बातारी फुलवारी की रचना की है विजयदान देथा ने। नेक्स्ट है कि तेरह ताली नृत्य राजस्थान के किस मेले का प्रमुख आकर्षण है? तो तेरह ताली है रामदेव जी का मेला। ऐसे दस किलो को भी मैं मुसलमान के एक बाल के बराबर महत्व नहीं देता। उक्त कथन जलालुद्दीन खिलजी ने किस किले के लिए कहा है? तो रणथंभौर के लिए कहा है। हल्दी घाटी कौन से जिले में स्थित है? तो हल्दी घाटी है राजसमंद में। नेक्स्ट आता है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान राज्य में कितने जिले थे? तो स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान में थे पच्चीस जिले। सोनजी की नसियाँ कहाँ स्थित हैं? तो सोनजी की नसियाँ हैं अजमेर में। सीसा जस्ता उत्पादन में राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? तो प्रथम स्थान है। सर्वाधिक जिलों से सीमा बनाने वाला जिला है पाली। नेक्स्ट है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के वीमेन टू टुगेदर अवार्ड 2007 से सम्मानित देश की प्रथम महिला कौन है? तो उनका नाम है वसुंधरा राजे। श्रीमती श्री मोतीलाल तेजा तेजावाई के द्वारा एक ही आंदोलन की शुरुआत कहाँ से की गई थी? तो एक ही आंदोलन की शुरुआत की गई थी मातृकुंडिया से। नेक्स्ट आता है कि शाहपुरा में किस संप्रदाय का मठ है? तो शाहपुरा में है रामस्नेही संप्रदाय का मठ। विश्व की सबसे बड़ी गैस पाइपलाइन का 680 किमी हिस्सा राजस्थान के किन जिलों से गुजरा गुजरा है? तो वो अजमेर और जयपुर से। सर्वाधिक जिलों से सीमा बनाने वाला जिला है पाली। नेक्स्ट है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के विमेन टुगेदर अवार्ड 2007 से सम्मानित देश की प्रथम महिला है वसुंधरा राजे। वह चीनी यात्री जिसने भीनमाल की यात्रा की थी, उनका नाम है हेनसांग। वंश भास्कर में किस राज्य का इतिहास वर्णित है? तो वंश भास्कर में है बूंदी राज्य का इतिहास। लूनी नदी का जल किस स्थान के बाद खारा होता है? तो बालोतरा बाड़मेर के बाद में। नेक्स्ट है कि रेगिस्तान वनारोपण और भू सर्वेक्षण केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है जोधपुर में। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन आता है कि राष्ट्रीय कृषि आयोग ने राज्य के 11 जिलों में से किस मरुस्थलीय जिला घोषित नहीं किया है? तो हनुमानगढ़ को मरुस्थलीय जिला घोषित नहीं किया गया है। नेक्स्ट है कि राणा उदय सिंह ने उदयपुर नगर की स्थापना कब की थी? तो राणा उदय उदय सिंह ने उदयपुर नगर की स्थापना की थी पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी में। राजा मानसिंह ने आमेर के महल का निर्माण कब करवाया था? राजा मानसिंह ने आमेर के महल का निर्माण कब करवाया था? तो पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में। नेक्स्ट है कि राजस्थानी चित्रकला की मूल शैली किस चित्र शैली को माना गया है? तो मेवाड़ शैली को माना गया है। राजस्थान विधानसभा चुनाव 2017 में उम्मीदवारों की कुल संख्या कितनी थी? तो दो हज़ार छियानवे कुल उम्मीदवार थे। नेक्स्ट है कि राजस्थान राज्य में मिट्टी अपरदन को सर्वाधिक प्रोत्साहित करने वाली नदी कौन सी थी? तो उसका नाम है चंबल। नेक्स्ट है कि राजस्थान राज्य में अरावली पर्वत श्रृंखला के दोनों तरफ कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो अरावली पर्वत श्रृंखला के दोनों तरफ पाई जाती है धूसर मरुस्थलीय मिट्टी। राजस्थान राज्य के पश्चिमी भाग में वनस्पति नष्ट होने का प्रमुख कारण है अत्यधिक पशु चारण। राजस्थान राज्य का सबसे बड़ा अभ्यारण्य यानी राष्ट्रीय उद्यान है, उसका नाम है राष्ट्रीय मरु उद्यान। राजस्थान में सोना कहाँ पर पाया जाता है? तो राजस्थान में सोना पाया जाता है बांसवाड़ा और डूंगरपुर में। राजस्थान में सबसे कम वर्षा किस जिले में होती है? तो सबसे कम वर्षा होती है जैसलमेर में।
राजस्थान में शारदा मंदिर कहाँ पे है? तो शारदा मंदिर है पिलानी में। राजस्थान में लूनावासी मंदिर स्थित है माउंट आबू में। राजस्थान में रामचरण जी महाराज का पूर्व नाम था रामकिशन। राजस्थान में मानसून वर्षा किस दिशा में बढ़ती है? तो राजस्थान में मानसून वर्षा है वो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की तरफ बढ़ती है। नेक्स्ट है कि राजस्थान में बरसात का लोक देवता किस देवता को माना जाता है? तो लोक देवता माना जाता है मामा देव को। राजस्थान में परबतसर नागौर का पशु मेला कहाँ लगता है? तो परबतसर पशु मेला लगता है तेजाजी पशु मेला। राजस्थान में दिलवाड़ा के आदिनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो विमल शाह ने निर्माण करवाया था दिलवाड़ा मंदिर का। राजस्थान में छप्पनिया अकाल पड़ा था उन्नीस सौ छप्पन विक्रमी संवत में। राजस्थान में गन्ना का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है बूंदी में। राजस्थान में केसरिया नाथ जी का मेला चैत्रबड़ी अष्टमी को लगता है मेवाड़ में धुलेव गांव में। राजस्थान में किस धर्म को मानने वाले लोग सबसे अधिक संख्या में हैं? तो हिंदू धर्म को मानने वाले। राजस्थान में कपिल मुनि का मेला कहाँ लगता है? तो कपुल कपिल मुनि का मेला लगता है कोलायत में। राजस्थान में सास बहू का मंदिर कहाँ स्थित है? तो सास बहू का मंदिर स्थित है नागदा में। राजस्थान में आई पंथ के प्रवर्तक हैं जीजा देवी। राजस्थान में सात रंगों वाला मार्बल कहाँ पाया जाता है? तो खदरा गांव पाली में पाया जाता है। राजस्थान में वायु के द्वारा मिट्टी का अपरदन सबसे कम कहाँ होता है? तो सबसे कम अपरदन होता है भरतपुर में। राजस्थान में मुंडियार की ख्याति का संबंध कहाँ से है? तो इसका संबंध है मारवाड़ के राठौड़ शासकों का इसमें वर्णन है। नेक्स्ट आता है कि राजस्थान में बूंदी के महाराव राम सिंह के दरबारी कवि कौन थे? तो उनका नाम था सूर्यमल मिश्रण। राजस्थान में नहरों के द्वारा सिंचाई कितने प्रतिशत होती है? तो राजस्थान में नहरों के द्वारा सिंचाई होती है इकतीस पॉइंट जीरो नौ प्रतिशत। राजस्थान में तेरहपंथी संप्रदाय के संस्थापक हैं भीमक जी ओसवाल। राजस्थान में चूलिया प्रपात कौन सी नदी पे बनता है? तो चूलिया प्रपात है वो बनता है चंबल नदी में। राजस्थान में कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी है कछारी मिट्टी। राजस्थान में उत्तरी भाग में किस मिट्टी की प्रधानता है? तो राजस्थान के उत्तरी भाग में है बलुई मिट्टी। राजस्थान में बिसल देवरासों की रचना किसने की थी? तो बिसल देवरासों की रचना की थी नरपति नालय ने। राजस्थान के वल्लभ संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थान है नाथद्वारा। राजस्थान के राज्य पक्षी का नाम है गोडावन। नेक्स्ट है कि राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय भाग में वन किस रूप में पाए जाते हैं? तो राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय भाग में जो वन है वो कांटेदार पेड़ व झाड़ियों के रूप में पाए जाते हैं। राजस्थान के किस शहर में हाथी समारोह मनाया जाता है? तो हाथी समारोह मनाया जाता है जयपुर में। राजस्थान के किस जिले में वार्षिक वर्षा में विषमता का प्रतिशत सर्वाधिक होता है? तो विषमता का प्रतिशत सर्वाधिक होता है जैसलमेर में। राजस्थान के किस क्षेत्र का दैनिक तापांतर सर्वाधिक रहता है? तो पश्चिमी क्षेत्र का दैनिक तापांतर सर्वाधिक रहता है। राजस्थान की सीमा सबसे कम किस राज्य से लगती है? तो पंजाब से लगती है। राजस्थान की भाषा के लिए राजस्थानी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो जॉर्ज अब्राहिम ग्रियर्सन ने सर्वप्रथम प्रयोग किया था राजस्थानी भाषा के लिए राजस्थानी शब्द। राजस्थान की कुल जनसंख्या है छः पॉइंट छियासी करोड़, जिसके आंकड़े चेंज होते रहते हैं। राजस्थान का सागवान कौन सा वृक्ष कहलाता है? तो वो है रोहिड़ा। राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला है धौलपुर। राजस्थान का वह वन्य जीव अभ्यारण्य जहाँ राज्य का प्रथम जैविक उद्यान विकसित किया जा रहा है तो वह नार नाहरगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य। राजस्थान का राज्य नृत्य कौन सा है? तो राजस्थान का राज्य नृत्य है घूमर। राजस्थान का पहला लिग्नाइट आधारित विद्युत गृह कहाँ पे है? तो राजस्थान का पहला लिग्नाइट आधारित विद्युत गृह है बाड़मेर में। राजस्थान का कौन सा भौतिक प्रदेश जल विभाजक का कार्य करता है? तो मध्यवर्ती अरावली प्रदेश। राजस्थान एकीकरण से पूर्व गंगानगर किस रियासत का भाग था? तो राजस्थान एकीकरण से पूर्व गंगानगर है वो सीकर रियासत का भाग था। रणथंभौर पर आक्रमण के समय अलाउद्दीन के साथ कौन सा कवि था? तो उनका नाम है अमीर खुसरो। यह केवल विजय स्मारक ही नहीं वरन हिंद प्रति प्रतिमा शास्त्र की एक अनुपम निधि है। यह कथन किस विषय में है? तो ये विजय स्तंभ में है। मेवात यानी अलवर की वह जाति जिसे बलात् मुसलमान बना दिया गया कहलाती है मेव। नेक्स्ट है कि मेवाड़ का प्रथम शाखा किस शासक के शासनकाल में घटित हुआ था? तो मेवाड़ का प्रथम शाखा हुआ था रतन सिंह के टाइम में। मुस्लिम संप्रदाय में पैगंबर हजरत मोहम्मद के जन्म की याद में कौन सा त्यौहार मनाते हैं? तो बारह वफात। माही नदी पर कनाडा बाँध निर्मित किया गया है गुजरात में। महुआ के पेड़ पाए जाते हैं उदयपुर और चित्तौड़गढ़ में। महाराणा कुंभा के द्वारा रचित कुछ ऐतिहासिक नाटकों में राजस्थान की किस बोली का प्रयोग हुआ है? तो मेवाड़ी का प्रयोग हुआ है। मनरेगा की शुरुआत कब हुई थी? तो मनरेगा की शुरुआत हुई थी 2000। भीलवाड़ा जिले में राजस्थान के किस संप्रदाय की पीठ स्थित है? तो रामानुज संप्रदाय की पीठ स्थित है। नेक्स्ट आता है कि भारत में चांदी के उत्पादन में अत्यधिक योगदान है तो राजस्थान का। भारत का वह कौन सा नगर है जिसका ब्लू प्रिंट तैयार किया गया था? तो जयपुर का ब्लू प्रिंट तैयार किया गया था। नेक्स्ट है कि बोरलोग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है?
तो बोरलोग पुरस्कार है वो दिया जाता है कृषि क्षेत्र में। नेक्स्ट है कि बुद्ध की जन्म स्थली कहाँ पे है? तो बुद्ध की जन्म स्थली है लुम्बिनी में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि बीकानेर के राय सिंह ने दो मुगल बादशाहों की सेवा की थी, वह कौन थे? तो राय सिंह ने की थी अकबर और जहांगीर की। बप्पा रावल का वास्तविक नाम क्या था? तो बप्पा रावल का वास्तविक नाम था कालभोज। नेक्स्ट है कि बनी ठनी पेंटिंग शैली का संबंध किस शहर से है? तो बनी ठनी पेंटिंग का संबंध है किशनगढ़ से। प्रसिद्ध भक्त कवयित्री मीरा के पति का नाम था राजकुमार भोजराज। नेक्स्ट है, पांचना सिंचाई परियोजना राजस्थान में कौन से जिले में है? तो पांचना सिंचाई परियोजना है करौली में। पूर्वी मैदानी भाग का सामान्य ढाल है तो पूर्वी मैदानी भाग का सामान्य ढाल पश्चिम से पूर्व की ओर है। पारसियों का धार्मिक ग्रंथ कौन सा है? तो पारसियों का धार्मिक ग्रंथ है जेंद अवेस्ता। पश्चिमी रेगिस्तान व खारे पानी की झीलें किसके अवशेष हैं? तो ये टेथिस सागर के अवशेष हैं। नेक्स्ट है कि पंचपदरा में सुदर्शन शक्ति में कितने सैनिकों ने भाग लिया था? तो साठ हजार सैनिकों ने भाग लिया था। नेक्स्ट है कि राजस्थान में पीतल पर मीनाकारी के लिए प्रसिद्ध है अलवर और पाली। नेक्स्ट है कि नलियासर से आहत मुद्राएं, इंडो ग्रीक सिक्के एवं गुप्तकालीन चांदी के सिक्के के साथ साथ 105 तांबे की मुद्राएं भी मिली हैं। यह कहाँ स्थित है? तो यह है सांबर जयपुर में। देश में खनिज उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान राज्य का कौन सा स्थान है? तो देश में खनिज उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान का पांचवा स्थान है। नेक्स्ट आए कि आता है क्वेश्चन कि दादूपंथी संप्रदाय की मुख्य गद्दी राजस्थान में किस स्थान पे है? तो दादूपंथ संप्रदाय की मुख्य गद्दी है नारायणा में। तेरहपंथी संप्रदाय के संस्थापक का नाम है भीमक जी ओसवाल। नेक्स्ट आता है कि तराइन का द्वितीय युद्ध किनके मध्य लड़ा गया था? तो मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के मध्य लड़ा गया था तराइन का द्वितीय युद्ध। झीलों की नगरी किस शहर को कहा जाता है? उदयपुर को कहा जाता है। नेक्स्ट आता है कि जैसलमेर राजस्थान के राजा किस देवी को अपनी कुल देवी मानते हैं? तो स्वांगिया माता को अपनी कुल देवी मानते हैं। जीण माता मंदिर स्थित है तो जीण माता है सीकर में। जाम्बेजी लोक देवता का प्रसिद्ध स्थान है संभार थाल बीकानेर। छतर सिंह व पंच सिंह किस कांड में शहीद हुए थे? तो तस, तसीमो कांड में ये दोनों शहीद हुए थे, छतर सिंह और पंचम सिंह। चीनी यात्री हेनसांग ने राजस्थान राज्य के किस नगर की यात्रा की थी? तो भीनमाल की यात्रा की थी। चमड़े की हस्तशिल्प वस्तुओं के लिए प्रसिद्ध है तिलोनिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि गोकुंदा राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो गोकुंदा है उदयपुर में। गंगा जमुनी से तात्पर्य है तो सोने चांदी की जरी से की गई बुनाई को कहा जाता है गंगा जमुनी।
कौन सी समवर्षा रेखा राजस्थान को जलवायु की दृष्टि से दो भागों में बांटती है? तो 50 सेमी समवर्षा रेखा है वो राजस्थान के जलवायु को दो भागों में बांटती है। कौन सी रचना राजस्थानी में नहीं है? तो कुबोले वाला ये राजस्थान में नहीं है। कृष्ण के बाल रूप की सेवा किस संप्रदाय के लोग करते हैं? तो वैष्णव धर्म के लोग। किस स्थान की खुदाई में शुंग एवं कुषाणकालीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं? तो ये जोधपुरा में है। जोधपुरा जो सभ्यता है उसमें, और जोधपुरा है जोधपुर में। किस लोक देवता को जाहर पीर के नाम से जाना जाता है? तो गोगा जी को जाहर पीर के नाम से भी जाना जाता है। किस प्रतिहार शासक ने गंगा में जल समाधि ली? तो नागभट द्वितीय ने गंगा में जल समाधि ली थी। किस चित्र शैली में पीला रंग प्रधान रहा है? तो बीकानेर शैली में पीला रंग है वो प्रधान रहा है। कालीबंगा में विश्व के प्रथम जुते हुए खेत के प्रमाण मिले हैं, यह अब कहाँ स्थित है? तो यह परको, परकोटे के बाहर, ये अपने परकोटे के बाहर है। कर्नल टोड ने राजस्थान में अरावली की किस चोटी की संतों को शिखर कहा है? तो गुरु शिखर को। कन्नाट बाँध की झील से संबंधित है। ज्ञातव्य है कि इस झील के किनारे मोती मगरी है जिस पर राणा प्रताप का स्मारक है। तो ये फतेहपुर झील है उदयपुर में। एक विशेष जल पात्र जिसे जोधपुर में बनाया जाता है क्या कहलाता है? तो उसे कहते हैं बादला। उदयपुर शहर में किस प्रकार की शहरी प्रशासनिक व्यवस्था है? तो नगर निगम की शहरी व्यवस्था है। उड़िया पठार किस जिले में स्थित है? तो उड़िया पठार है सिरोही में। इंदिरा गांधी नहर से किन जिलों को सिंचाई सुविधा प्राप्त हो रही है? बीकानेर, चूरू, गंगानगर, हनुमानगढ़, जैसलमेर, बाड़मेर और जोधपुर। नेक्स्ट है कि आगू आबू पर्वत पर जैन मंदिर किस शासक के मंत्री के द्वारा बनाए गए थे? तो आबू पर्वत पर जैन मंदिर बनाए गए थे सोलंकी मंत्री के द्वारा। नेक्स्ट आता है कि अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया क्योंकि सुल्तान के विद्रोहियों को उन्होंने शरण दी थी, इस वजह से। अरावली क्षेत्र में वर्षा का औसत कितना है? 80 सेमी। अजमेर मेरवाड़ा को उसकी अलग व्यवस्था के कारण किस श्रेणी के अंतर्गत रखा गया है? तो सी श्रेणी के अंतर्गत रखा गया है। अकबर ने मिर्जा राजा की उपाधि किस राजपूत राजा को प्रदान की थी? तो अकबर ने मिर्जा राजा कहा था राजा मान सिंह को। नेक्स्ट है कि अंग्रेजों ने सांभर झील पर पूर्ण नियंत्रण कब किया था? अठारह सौ उनहत्तर सत्तर में। एफ आर आई कहाँ स्थित है? तो एफ आर आई है जोधपुर में। अठारह सौ सत्तावन में आउवा में किस ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट की हत्या की गई थी? तो कैप्टन मॉक मेसन की। बंधेज के वस्त्र के लिए प्रसिद्ध है जयपुर। हाड़ौती बोली राजस्थान के किस जिले में नहीं बोली जाती? तो टोंक में हाड़ौती बोली नहीं बोली जाती।
राजस्थान का मैनचेस्टर व अभ्रक की नगरी कहा जाता है भीलवाड़ा। बादशाह का मेला लगता है ब्यावर में। नेक्स्ट आता है कि थार महोत्सव उत्सव का आयोजन राजस्थान के किस जिले में होता है? तो थार महोत्सव बाड़मेर। कांठल किस नदी के आसपास के क्षेत्र को कहा जाता है? तो माही नदी के क्षेत्र के आसपास को कहा जाता है कांठल। हल्दी घाटी युद्ध में प्रताप के घोड़े चेतक घायल हो जाने पर परिस्थिति को समझते हुए किस वीर राजपूत ने राजचिन्ह और ध्वज अपने हाथ में ले लिया और प्रताप के स्थान पर स्वयं लड़कर प्रताप को युद्ध के मैदान से बाहर निकाला? तो उनका नाम है राज राणा विदा, जिसे झालामान भी कहा जाता है। स्वतंत्रता सेनानी श्री प्रताप सिंह बारहठ की जन्मस्थली कहाँ पे है? तो शाहपुरा में। सोनू पड़ता है जैसलमेर में, किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो सोनू चूना पत्थर के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है कि सुपर जिंक स्मेल्टर संयंत्र यानी ब्रिटेन के सहयोग से लगाया गया है, कहाँ पे स्थापित किया गया है? तो सुपर जिंक स्मेल्टर संयंत्र चंदेरिया चित्तौड़गढ़ में स्थापित किया गया है। सर्वाधिक विक्रय मूल्य अर्जित करने वाला राजस्थान का खनिज कौन सा है? तो वो संगमरमर है। सचिया माता का मंदिर स्थित है ओसियां में। नेक्स्ट है कि श्री रंगनाथ जी का मंदिर राजस्थान के किस जिले में है? तो श्री रंगनाथ जी का मंदिर है अजमेर में। सीवी जनपद सिक्के राजस्थान के किस शहर से प्राप्त हुए हैं? तो सीवी जनपद के सिक्के प्राप्त हुए हैं नगरी से। विश्व में सबसे अधिक आबादी वाला मरुस्थल है थार का मरुस्थल। वह प्रथम राजपूत शासक जिसने अपनी रणनीति में दुर्ग के स्थान पर जंगल और पहाड़ी क्षेत्रों को अधिक महत्व दिया था, तो उनका नाम है राव चंद्रसेन। वनस्थली विद्यापीठ की स्थापना किसने की थी? तो वनस्थली विद्यापीठ की स्थापना की थी हीरालाल शास्त्री ने। नेक्स्ट है कि लूणी नदी का पानी बालोतरा तक रहता है मीठा। रेगिस्तानी भूभाग में पाई जाने वाली बहुपयोगी सेवण घास का स्थानीय नाम है तो सेवण घास उसको कहा जाता है लिलोण। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का मुख्यालय है नई दिल्ली में। राणा प्रताप के घोड़े की समाधि कहाँ पे स्थित है? तो राणा प्रताप की घोड़े की समाधि है हल्दी घाटी में। राजा राय सिंह राठौड़ के द्वारा बनाया गया जूनागढ़ दुर्ग राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो बीकानेर में है। राजस्थानी भाषा में पाडी किसे कहा जाता है? तो भैंस के बच्चे को कहा जाता है। राजस्थानी विधानसभा चुनाव 2013 में कुल कितने मतदाता हैं? तो ये मतदाता हैं चार जीरो आठ उनतीस दो सौ अट्ठासी मतदाता। राजस्थान राज्य में सबसे अधिक कृषि उपज मंडियां स्थित है कोटा में। राजस्थान राज्य में ऊर्जाकृत कुओं की सबसे अधिक संख्या वाला जिला है जयपुर। राजस्थान राज्य के मरुस्थल के प्रसार को रोकने के लिए अपना सक्रिय योगदान देने वाला संस्थान है काजरी। नेक्स्ट है कि राजस्थान राज्य का सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य किस भौतिक प्रदेश में स्थित है? तो ये उत्तरी पश्चिमी मरुस्थलीय क्षेत्र में स्थित है। राजस्थान में हांडी प्रणाली से क्या प्राप्त किया जाता है? तो उत्तर इसका है कत्था। कत्था प्राप्त किया जाता है हांडी प्रणाली से। राजस्थान में सबसे लंबा पगड़ी पहनने वाले बनाने का रिकॉर्ड है जोधपुर के हैं एमडी रंगरेज।
उन्होंने 450 मीटर लंबी पगड़ी बनाई थी। राजस्थान में शून्य उद्योग जिले कौन से हैं जिनमें एक भी उद्योग नहीं है? उनका नाम है जैसलमेर, बाड़मेर, चूरू और सिरोही। राजस्थान में लोक देवता और संतों के जन्म एवं कर्म स्थली कौन सी है? तो वो नागौर है। राजस्थान में रामदेव जी का मेला पोकरण के पास एक विशेष स्थान पर बढ़ता है तो वह है रुणेचा। राजस्थान में मानसूनी हवाओं के प्रत्यावर्तन का समय होता है तो अक्टूबर नवंबर। राजस्थान में बांध बैठा बांध कहाँ स्थित है? तो बांध बैठा बांध है भरतपुर में। राजस्थान में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लगा था? तो उन्नीस सौ सड़सठ में लगा था। राजस्थान में धार्मिकता की प्रवृत्ति अपेक्षाकृत अधिक रही है। इसका कारण है कि राज्य की संस्कृति में ही धर्म का पुट होना। राजस्थान में जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है जयपुर। राजस्थान में गुरु शिखर चोटी की ऊंचाई कितनी है? तो सत्रह बाईस मीटर। राजस्थान में कैल्साइट कहाँ पाया जाता है? तो कैल्साइट पाया जाता है सीकर और उदयपुर में। राजस्थान में किस धार्मिक व्यक्ति की याद में उसकी दरगाह पर अजमेर में उर्स का मेला लगता है? तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की याद में। राजस्थान में कपिल मुनि का मेला लगता है कोलायत बीकानेर में। राजस्थान में अंग्रेजों के खिलाफ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का विफल होने का सबसे बड़ा कारण क्या था? तो इसमें राजपूत शासकों का अंग्रेजों का साथ देना। राजस्थान में आदिवासी संस्कृति लोकाई क्या है? तो एक मृत्यु भोज है। राजस्थान में सिख धर्म के अंतिम गुरु थे गुरु गोविंद सिंह। राजस्थान में विश्नोई पंथ का प्रवर्तन करने वाले जाम्भोजी किसके अवतार माने जाते हैं? तो जाम्भोजी विष्णु के अवतार माने जाते हैं। राजस्थान में मुंडियार की ख्याति में किसका वर्णन है? तो इसमें मारवाड़ के राठौड़ शासकों का वर्णन है। राजस्थान में बेकार भूमि का क्षेत्र सर्वाधिक किस जिले में पाया जाता है? तो जैसलमेर में पाया जाता है। राजस्थान में निम्बार्क संप्रदाय के संस्थापक कौन हैं? तो रामानुजाचार्य हैं। राजस्थान में तांबा गलाने का संयंत्र कहाँ लगाया गया है? तो खेतड़ी में लगाया गया है। राजस्थान में छप्पन के मैदान में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो छप्पन के मैदान में लाल, रेतीली और कछारी मिट्टी पाई जाती है। राजस्थान में केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान केंद्र स्थित होता है जोधपुर में। राजस्थान में उदयपुर के गिरवा क्षेत्र की आकृति है तस्तरीनुमा। राजस्थान में मारवाड़ उत्सव कहाँ पर मनाया जाता है? जोधपुर में मनाया जाता है। राजस्थान के वह लोक देवता जिन्होंने गुजरों की गायों को मेवों से छुड़वाने हेतु अपने जीवन की आहुति दी, तो उनका नाम है तेजाजी।
राजस्थान के रामानुजाचार्य किस धर्म के अनुयायी थे? तो ये वैष्णव धर्म के अनुयायी थे। राजस्थान के पीपासर गांव का संबंध है संत जाम्भोजी से। राजस्थान के किस होटल को पर्यटन के क्षेत्र में पाँच सितारा होटल का पुरस्कार मिला है? तो जयपुर के जल महल को। राजस्थान के किस जिले में सूर्य की किरणों का तिरछापन सर्वाधिक होता है? तो श्री गंगानगर में। राजस्थान के किस क्षेत्र ने कृषक आंदोलन प्रारंभ करने की पहल की थी? तो कृषक आंदोलन का प्रारंभ हुआ था मेवाड़ में। राजस्थान की सीमा से लगे पड़ोसी राज्य हैं, इसके पश्चिम में पाकिस्तान है, दक्षिण पश्चिम में गुजरात है, दक्षिण पूर्व में मध्य प्रदेश, उत्तर में पंजाब, उत्तर पूर्व में उत्तर प्रदेश और हरियाणा है। राजस्थान की भौगोलिक स्थिति है तेईस तीस एवं तीस बारह उत्तरी अक्षांश से लेके उनहत्तर तीस से अठहत्तर सत्रह पूर्वी देशांतर के मध्य। राजस्थान की कौन सी चित्रकला सबसे प्राचीन मानी जाती है? तो मेवाड़ शैली सबसे प्राचीन। राजस्थान की ग्रेनाइट नगरी किसे कहा जाता है? तो जालोर को कहा जाता है। राजस्थान का सबसे प्राचीन संगठित उद्योग है सूती वस्त्र उद्योग। राजस्थान का शासन सचिवालय कहाँ पे स्थित है? तो राजस्थान का शासन सचिवालय है जयपुर में। राजस्थान का राज्य नृत्य है घूमर। राजस्थान का पाकिस्तान से लगती सर्वाधिक लंबी सीमा वाला जिला है जैसलमेर, चार सौ इकहत्तर किलोमीटर। राजस्थान का कौन सा शहर कोठारी नदी के किनारे बसा हुआ है? तो वो भीलवाड़ा है। राजस्थान एटॉमिक पावर स्टेशन है रावतभाटा में। रागमाला का चित्र किस चित्र शैली का है? तो वो अलवर शैली का है। यूनानी इतिहास में किस स्थान का उल्लेख मिला है, मिलता है? तो मध्यमिका का उल्लेख मिलता है। मेवाती भाषा बोली जाती है अलवर में। मेवाड़ का भीष्म पितामह किस शासक को कहा जाता है? तो राव चूड़ा को। मुणोत नैणसी के द्वारा उल्लेखित गुर्जर प्रतिहारों की 26 शाखाओं में से कौन सी प्रमुख दो शाखाएं हैं? तो मंडोर शाखा एवं भीनमाल की शाखा। माही परियोजना से राजस्थान राज्य के कितने जिलों को सिंचाई सुविधा उपलब्ध हुई है? तो दो राज्यों को। मांडलगढ़ के पास कौन सी तीन नदियां त्रिवेणी संगम बनाती हैं? तो बनास, बेड़च और मेनाल नदियां। महाराणा प्रताप का जन्म किस ऐतिहासिक दुर्ग में हुआ था? तो महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था कुंभलगढ़ में। मरुस्थल विकास कार्यक्रम कब शुरू किया गया? 1978 में। भोमिया जी को किस रूप में जाना जाता है? तो भोमिया जी को भूमि रक्षक के रूप में जाना जाता है। भारत में जस्ते की सर्वाधिक मात्रा कहाँ उपलब्ध है? तो जस्ते की मात्रा है राजस्थान में। भारत की एकमात्र अंतर्वाही नदी है लूणी नदी। बोहरा समाज का उर्स मेला कहाँ भरता है? तो गलियाकोट में भरता है।
बुद्ध की जन्मस्थली कहाँ पे है? तो लुम्बिनी में है। बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो बीकानेर प्रजामंडल 1936। बिजोलिया किसान आंदोलन के प्रेरणा प्रेरणा थे विजय सिंह पथिक। बाणीठणी पेंटिंग शैली का संबंध है किशनगढ़ से। प्राकृतिक विपदा सहायता कोष की स्थापना की सिफारिश कौन से वित्त आयोग के द्वारा की गई थी? तो नौवें वित्त आयोग के द्वारा की गई थी। पोथीखाना चित्रकला संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो पोथीखाना चित्रकला चित्रकला संग्रहालय है जयपुर में। पृथ्वीराज की अल्पायु में शासन का प्रबंध कौन करता था? तो उनकी माँ थी कपूरी देवी। पचवाइयों के चित्रण का मुख्य विषय रहा है श्री श्री कृष्ण की लीला। नेक्स्ट है कि पश्चिमी रेतीले शुष्क मैदान को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो उसे बालू का स्तूप युक्त प्रदेश भी कहा जाता है। पंछड़ा नामक लोकप्रिय गीत किस स्वतंत्रता सेना सेनानी के द्वारा रचित है? तो माणिक्य लाल वर्मा के द्वारा रचित है पंछीड़ा। निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख गद्दी राजस्थान में किस स्थान पे है? तो किशनगढ़ अजमेर में है। नेक्स्ट आता है कि नागभट द्वितीय ने मुसलमानों को पराजित किया, इसकी जान जानकारी कहाँ से मिलती है? तो ग्वालियर अभिलेख से। देश में राजस्थान राज्य का चूना पत्थर उत्पादन की दृष्टि से कौन सा स्थान है? तो चूना पत्थर में है दूसरा स्थान। दादूपंथी संप्रदाय की मुख्य गद्दी राजस्थान में किस स्थान पे है? तो दादूपंथी संप्रदाय की मुख्य गद्दी है नारायणा में। त्रिपुरा सुंदरी मंदिर स्थित है बांसवाड़ा में। तराइन का मैदान है हरियाणा में। झूमिंग कृषि से तात्पर्य होता है आदिवासियों के द्वारा स्थान बदल बदल कर खेती करना। नेक्स्ट है कि जोधपुर के वे राजा जो अपनी रियासत को स्वतंत्र इकाई रखना चाहते थे तो उनका नाम था राजा हनुत सिंह। जीवन धारा योजना संबंधित है सिंचाई हेतु कुओं का निर्माण करना। जॉर्ज थॉमस के द्वारा सन 1800 ईस्वी में राजस्थान के लिए क्या नाम दिया गया था? तो जॉर्ज थॉमस ने दिया था राजपूताना। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है उत्तर प्रदेश। ये आंकड़े हमेशा चेंज होते रहते हैं। चूड़ीदार पायजामे के स्थान पर पहने जाने वाले वस्त्र को क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है ब्रेचेस। चमड़े से बनाई जाने वाली कलात्मक वस्तुओं में नागरी और मोजड़िया जूतियाँ कहाँ की प्रसिद्ध हैं? तो ये जूतियाँ जयपुर और जोधपुर की प्रसिद्ध हैं। गोडावण के आवास के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र सोरसन राजस्थान के किस जिले में है? तो सोरसन है बारां में। गणेश्वर सभ्यता का संबंध है कांतली नदी से। क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का देश में स्थान है पहला। कौन से संत राजस्थान के नरसिंह के नाम से जाने जाते हैं? तो उनका नाम है भक्त कवि दुर्लभ जी। कृष्ण भक्त मीराबाई का मंदिर राजस्थान में है मेड़ता नागौर में।
किसने अपनी राजधानी मंडोर के स्थान पर भीनमाल बनाई? तो उनका नाम है नागभट्ट प्रथम। नेक्स्ट है कि किस विद्वान ने सूखा व अकाल को राजस्थान का प्राकृतिक रोग की संज्ञा दी है? तो उनका नाम है कर्नल टोड। किस प्रशस्ति में बप्पा और कालभोज को अलग अलग व्यक्ति बताया गया है? तो रणकपुर प्रशस्ति है, उसमें बप्पा और कालभोज को अलग अलग व्यक्ति बनाया गया है। किस चौहान शासक ने अजमेर को सबसे पहले अपनी राजधानी बनाया था? तो उनका नाम है अजय राज। कालीबंगा राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो कालीबंगा है हनुमानगढ़ में। कलाबत्तू से क्या तात्पर्य है? तो कलाबत्तू से तात्पर्य है रेशमी या सूती धागों पर सोने या सुनहरे पानी युक्त धागों से की गई कढ़ाई। कन्हैयालाल सेठिया का संबंध है राजस्थानी साहित्य से। नेक्स्ट है कि एकलिंग मंदिर कैलाशपुरी में है, यह राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो एकलिंग मंदिर है उदयपुर में। उदय सिंह के साथ चित्तौड़ छोड़ने के पश्चात पन्ना धाय को किस स्थान पर आश्रय प्राप्त हुआ? तो कुंभलगढ़ में प्राप्त हुआ था। उड़न गैलरी के लिए राजस्थान में प्रसिद्ध अभ्यारण्य है सीता माता। इसराइल की सहायता से राजस्थान राज्य के शुष्क प्रदेशों में किस फसल को बोया गया है? तो इसराइल की मदद से होहोबा को बोया गया है। आमेर में जगत शिरोमणि का मंदिर किसकी याद में बनवाया गया है? तो पुत्र की याद में बनाया गया है जगत शिरोमणि। अलाउद्दीन ने राजस्थान में सर्वप्रथम किस राज्य पर अधिकार किया था? तो रणथंभौर पे अधिकार किया था। अरावली पर्वत में टेढ़ी मेढ़ी कटक पहाड़ियों को कहा जाता है बाखर। अढ़ाई दिन के झोपड़े का निर्माण करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। अकबर ने राणा प्रताप को समझाने के लिए किसको प्रथम दूत के रूप में भेजा था? तो जलाल खां को भेजा था। अंता पा, पावर प्लांट किस प्रकार का है? तो ये गैस है अंता पावर प्लांट। अशोक लेलैंड संयंत्र कहाँ पे स्थापित है? तो अलवर में है। 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर को कौन सा प्रसिद्ध युद्ध लड़ा गया था? तो पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था हल्दी घाटी का युद्ध। बीकानेर के राठौरान की ख्यात के लेखक कौन है? तो बीकानेर के राठौरान री ख्यात लिखी है दयाल दास ने। हाला झाला री कुंडलियाँ किसके द्वारा रचित है? तो हाला झाला री कुंडलियाँ लिखी है ईसरदास ने। रामदेव जी पशु मेला कहाँ आयोजित होता है? तो नागौर में। बादशाह का मेला कहाँ लगता है? ब्यावर में लगता है बादशाह मेला। नेक्स्ट है कि the early Chauhan dynasties Rajasthan के किस प्रमुख इतिहासकार की रचना है? तो डॉक्टर दशरथ शर्मा की रचना है the early Chauhan dynasties. Kanad Dev Prabandh ग्रंथ के रचयिता कौन है? तो पद्म नाम है, पद्म नाम ने लिखी है कान्हड़देव प्रबंध। हल्दी घाटी युद्ध के पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य क्या था? राणा प्रताप को अपने अधीन में लाना। स्वतंत्रता सेनानी सागरमल गोपा कहाँ के निवासी थे? तो वे जैसलमेर के निवासी थे। सोयाबीन उत्पादन की दृष्टि से देश में राजस्थान का स्थान है चौथा। सूअरों की समस्या के निवारण हेतु प्रारंभ किया गया आंदोलन है अलवर किसान आंदोलन।
नेक्स्ट है कि सर्वाधिक समय तक मुख्यमंत्री रहने का रिकॉर्ड किनके नाम है? तो मोहनलाल सुखाड़िया के नाम है। सन उन्नीस सौ उनतीस में माँ किसको रूस में आयोजित भारत महोत्सव में अपनी प्रस्तुति देने वाली जोधपुर की मांड गायिका का नाम है गौरीबाई। श्रीमती फलकूबाई राजस्थान में किस नृत्य की प्रसिद्ध नृत्यांगना है? तो चरी नृत्य की प्रसिद्ध नृत्यांगना है फलकूबाई। शीशे पर चित्रकारी के लिए प्रसिद्ध है श्याम शर्मा। नेक्स्ट है कि वीर बग्गाजी का जन्म किस जिले में हुआ था? तो वीर बग्गाजी का जन्म हुआ था बीकानेर में। वह प्रसिद्ध राजपूत राजा कौन था जिसने राजस्थान में सर्वाधिक दुर्गों का जीर्णोद्धार एवं निर्माण करवाया? तो उनका नाम है महाराणा कुंभा। वंदे मातरम योजना का संबंध है फ्री जांच की सुविधा। लूणी नदी के पास कौन सा शहर बसा हुआ है? तो लूणी नदी के पास बसा हुआ है अजमेर। रेडक्लिफ रेखा का राज्य में विस्तार है तो हिंदमल कोट गंगानगर से बाखासर बाड़मेर। राष्ट्रीय रोजगार गारंटी कार्यक्रम की शुरुआत हुई है 2006 में। राणा सांगा का संबंध कहाँ से है? तो राणा सांगा का संबंध है मेवाड़ से। राज्य का बत्तीसवां जिला करौली कब अस्तित्व में आया? तो 19 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे में। राजस्थान में फावड़े का संबंध किससे है? तो खेत से खरपतवार हटाने का लोहे का यंत्र है। नेक्स्ट है कि राजस्थान विधानसभा चुनाव 2013 में चूरू विधानसभा क्षेत्र के किस पार्टी के उम्मीदवार की मृत्यु हो गई? तो बी बीएसपी के उम्मीदवार की मृत्यु हो गई। राजस्थान राज्य में सर्वाधिक जिप्सम उत्पादन करने वाला क्षेत्र है नागौर क्षेत्र। राजस्थान राज्य में एशिया की सबसे बड़ी ऊन मंडी कौन सी है? तो ऊन मंडी है बीकानेर। राजस्थान राज्य के वनों में सर्वाधिक क्षेत्र वाले क्षेत्रफल वाले वन है थोक वन। राजस्थान राज्य का सर्वाधिक बड़ा मेला है पुष्कर मेला। नेक्स्ट है कि राजस्थान में हीरे के भंडारों की खोज कहाँ हुई? तो राजस्थान में हीरे के भंडारों की खोज हुई थी केसरापुरा चित्तौड़गढ़। राजस्थान में सर्दियों में वर्षा मुख्यतः होती है उत्तरी पश्चिमी हवाओं से। नेक्स्ट है कि राजस्थान में शैव मत का संस्थापक किसे माना जाता है? तो शैव मत के संस्थापक हैं लकुलिश को। राजस्थान में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? तो लोकसभा की 200 सीटें हैं। राजस्थान में रुणेचा के मेले की वह विशेषता जो सुखी समाज के लिए आवश्यक है तो वह है सांप्रदायिक सद्भाव। राजस्थान में मारवाड़ क्षेत्र में शीतलाष्टमी के दिन मनाया जाने वाला त्योहार का नाम है घोड़ला। नेक्स्ट है कि राजस्थान में बार बीज मेले का आयोजन आदिवासी कब करते हैं? तो दीपावली के एक महीने के बाद। नेक्स्ट आता है राजस्थान में पूर्ण मरुस्थल वाले जिले हैं जैसलमेर और बाड़मेर। राजस्थान में नमक उत्पादन का प्रमुख केंद्र है सांभर। नेक्स्ट है कि राजस्थान में जाम्बेसर का मेला किस संप्रदाय का लगता है? तो जाम्बेसर का मेला लगता है बिश्नोई संप्रदाय का।
राजस्थान में गोखरू नामक आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो गोखरू पहना जाता है कलाई में। नेक्स्ट आता है कि राजस्थान में गोकर्ण तीर्थ किसे कहा जाता है? तो गोकर्ण तीर्थ है कहा जाता है पुष्कर को। नेक्स्ट आता है कि राजस्थान में किस शहर को सन सिटी के नाम से जाना जाता है? तो सन सिटी कहा जाता है जोधपुर को। नेक्स्ट आता है कि राजस्थान में कहाँ का दशहरा मेला प्रसिद्ध है जिसे देखने देश विदेश के लोग भी आते हैं? तो कोटा का दशहरा मेला है वो प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है कि राजस्थान में अत्यधिक मात्रा में पाए जाने वाले अज्वालित खनिज है, तो अज्वालित खनिज है अभ्रक। राजस्थान में घूघरे मेले का आयोजन आदिवासी किस माह में किया करते हैं? तो पौष माह में करते हैं घूघरे मेले का आयोजन। राजस्थान में स्टोन इंडस्ट्री पार्क कहाँ पे स्थित है? तो जयपुर में है। राजस्थान में विश्नोई संप्रदाय के संस्थापक कौन है? तो जाम्भोजी। राजस्थान में राज प्रमुख के स्थान पर राज्यपाल का पद किसके द्वारा सर्जित किया गया था? तो सातवें संविधान संशोधन के द्वारा। राजस्थान में बेड़च, बनास, मेनाल का त्रिवेणी संगम है बिगोद। नेक्स्ट आता है कि राजस्थान में नियुक्त पहला एजीजी कौन था? तो उनका नाम है लोकेट। राजस्थान में थार मरुस्थल का एकमात्र प्रवाह बेसिन स्थित है लूणी जवाई बेसिन। राजस्थान में जसनाथी संप्रदाय के प्रवर्तक श्री जसनाथ जी का जन्म स्थान है करतरिया बीकानेर में। नेक्स्ट आता है कि राजस्थान में खारे पानी की सर्वाधिक झीलें झीलें किस जिले में हैं? तो खारे पानी की सर्वाधिक झीलें हैं नागौर में। राजस्थान में उर्वरक खनिज किस खनिज को कहते हैं? तो राजस्थान में उर्वरक खनिज कहते हैं जिप्सम को। राजस्थान में हमीर रासो व हमीर काव्य की रचना किसने की थी? तो सारंग देव ने की थी। राजस्थान के संत जाम्भोजी किसके शिष्य थे? तो राजस्थान के संत जाम्भोजी थे गुरु गोरखनाथ के शिष्य। राजस्थान के राष्ट्रीय मरुद्यान में कौन सा दुर्लभ पक्षी पाया जाता है? तो गोडावण पाया जाता है। राजस्थान के पूर्णतः वनस्पति रहित क्षेत्र हैं समगांव जैसलमेर। नेक्स्ट आता है कि राजस्थान के कोटा जिले के बांडोली में स्थित प्राचीन शिव मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो हूण नरेश तारमोण के पुत्र थे मिहिर कुल ने इसका निर्माण करवाया था। राजस्थान के किस जिले में मरु महोत्सव का आयोजन होता है? तो जैसलमेर में। राजस्थान के किस क्षेत्र में गिद्दड़ नृत्य जो पुरुषों के द्वारा सामूहिक वर्ताकार में हाथों में डंडे लेकर होली के अवसर पर किया जाता है, तो वो किया जाता है शेखावाटी क्षेत्र में। राजस्थान के अग्नि नृत्य का संबंध किस संप्रदाय से है? तो जसनाथी संप्रदाय से।
राजस्थान की मरुगंगा और जीवन रेखा किसे कहा जाता है? तो इंदिरा गांधी नहर को। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन कि राजस्थान की ताम्र युगीन सभ्यता में सबसे प्रमुख सभ्यता है आहड़ की सभ्यता। राजस्थान की 1070 किमी लंबाई पाकिस्तान से लगी सीमा रेखा का नाम है रेड क्लिफ रेखा। राजस्थान का सबसे बड़ा जिप्सम का जमाव कहाँ मिलता है? तो जामसर बीकानेर में मिलता है। नेक्स्ट है कि राजस्थान का सबसे अधिक आर्द्र जिला कौन सा है? तो राजस्थान का सबसे अधिक आर्द्र जिला है झालावाड़। राजस्थान का राज्य वृक्ष खेजड़ी को राज्य वृक्ष कब घोषित किया गया था? उन्नीस में। राजस्थान का पूर्व से पश्चिमी सीमा तक विस्तार कितने किमी है? तो आठ सौ उनहत्तर किमी। 1928 में किस देशी रियासत ने ग्राम पंचायतों को वैधानिक दर्जा दिया था? तो बीकानेर रियासत ने। हीरा राजस्थान में कहाँ पाया जाता है? तो हीरा पाया जाता है केसरपुरा चित्तौड़गढ़ में। नेक्स्ट है कि हल्दी घाटी के युद्ध में राणा प्रताप की सैनिक पराजय का मुख्य क्या कारण था? तो परंपरागत युद्ध शैली था। नेक्स्ट आता है कि स्वतंत्रता के समय अजमेर मेरवाड़ा क्षेत्र पर किसका शासन था? तो अंग्रेज सरकार का शासन था। सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शासनकाल में राजस्थान आए थे? तो पृथ्वीराज चौहान तृतीय के टाइम में। नेक्स्ट है कि सिख धर्म के सर्वाधिक अनुयायी राजस्थान में किन जिलों में पाए जाते हैं? तो सिख धर्म के अनुयायी हैं गंगानगर और हनुमानगढ़ में। सर प्रताप सिंह उन्नीसवीं ईस्वी में जोधपुर रिसाला लेकर कहाँ युद्ध करने गए? तो चीन में। संत रैदास किसके शिष्य थे? तो संत रामानंद जी के शिष्य थे। शैव संप्रदाय की प्रमुख गद्दी राजस्थान में कहाँ पे है? तो उदयपुर में है। नेक्स्ट आता है कि शांतिलाल जोशी का संबंध है फड़ चित्रकारी से। नेक्स्ट आता है कि विख्यात स्मारक अढ़ाई दिन का झोंपड़ा या तत्कालीन संस्कृत महाविद्यालय का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो विग्रहराज चतुर्थ के द्वारा किया गया था। वर्ष 1921 में किसानों का सुअर विद्रोही आंदोलन किस राज्य में चलाया गया था? तो अलवर में। लोक संत पिपाली की गुफा किस जिले में है? झालावाड़ में। लासोड़िया आंदोलन किसने शुरू किया था? तो सुरमल दास ने शुरू किया था। रेगिस्तान के सागवान के नाम से कौन सा वृक्ष जाना जाता है? तो रेगिस्तान का सागवान है रोहिड़ा। नेक्स्ट है कि राय सिंह प्रशस्ति कहाँ स्थित है? तो राय सिंह प्रशस्ति है जूनागढ़ में। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन कि राज्य सरकार के द्वारा एक अध्यादेश जारी कर किस मंदिर ट्रस्ट का अधिग्रहण कर लिया गया है? तो सांवलिया जी मंदिर ट्रस्ट चित्तौड़गढ़ का। राजस्थानी लोक चित्रशैली में पाने क्या है? तो पाने होता है कागज पर चित्रण।
नेक्स्ट है कि राजस्थान सरकार का अपना खाता सुविधा का संबंध है, जमीन की ऑनलाइन नकल हेतु है अपना खाता। राजस्थान राज्य में वैष्णव धर्म का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? तो घोसुंडी अभिलेख है, उसमें मिलता है। राजस्थान राज्य में टायर ट्यूब बनाने का सबसे बड़ा कारखाना है कांकरोली राजसमंद में। नेक्स्ट आता है कि राजस्थान राज्य में अधिकांश वर्षा किन पवनों से होती है? तो राजस्थान राज्य में अधिकांश वर्षा होती है दक्षिणी पश्चिमी मानसून से। राजस्थान राज्य के गठन के बाद सर्वाधिक भीषण अकाल कब पड़ा था? उन्नीस सौ सत्तासी अट्ठासी में। नेक्स्ट है कि राजस्थान राज्य का घिया पत्थर के उत्पादन में देश में कौन सा स्थान है? तो पहला स्थान है। नेक्स्ट है कि राजस्थान में सर्वाधिक औद्योगिक इकाइयाँ किस जिले में स्थापित हैं? तो सर्वाधिक औद्योगिक इकाइयाँ हैं जयपुर में। राजस्थान में संत लालदास जी मेव, जिन्होंने लालदासी संप्रदाय चलाया, कहाँ पैदा हुए थे? तो धौली धूप अलवर में पैदा हुए थे। राजस्थान में वैष्णव धर्म का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? तो घोसुंडी लेख में मिलता है। राजस्थान में लागू की गई सबला योजना किससे संबंधित है? तो सबला योजना है बालिका सशक्तिकरण से। राजस्थान में मैग्नेसाइट कहाँ पर उत्पादित किया जाता है? तो मैग्नेसाइट उत्पादित किया जाता है अजमेर में। राजस्थान में मैथाना कला का प्रधान केंद्र है बीकानेर। नेक्स्ट है कि राजस्थान का क्षेत्रफल इजराइल से कितना गुना है? तो इजराइल से है सत्रह गुना बड़ा। राजस्थान का अन्न भंडार कौन सा जिला कहलाता है? गंगानगर कहलाता है। नेक्स्ट है कि राज प्रशस्ति के लेखक का नाम क्या है? तो राज प्रशस्ति के हैं लेखक रणछोड़ भट्ट। नेक्स्ट है कि यूनेस्को विश्व धरोहर में राजस्थान के कितने ऐतिहासिक दुर्ग शामिल किए गए हैं? तो छह दुर्ग हैं, उनको शामिल किया गया है। मेसा का पठार राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो मेसा का पठार है चित्तौड़गढ़ में। मेवाड़ का मैराथन युद्ध किसे कहा गया है? तो दिवेर के युद्ध को कहा गया है मेवाड़ का मैराथन युद्ध। मूर्तिकला के दिहस्त सोमपुरा जाति के शिल्पी मूलतः कहाँ से संबंधित हैं? तो ये बांसवाड़ा से संबंधित हैं। नेक्स्ट है कि माही बजाज सागर परियोजना का फैलाव किस क्षेत्र में है? तो राजस्थान तथा मध्य प्रदेश में है। मांडव की पाल डूंगरपुर में किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो मांडव की पाल फ्लोराइट के के खनिज के लिए प्रसिद्ध है। महाराणा प्रताप का निधन कब हुआ था? जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे। मरु महोत्सव कहाँ आयोजित होता है? तो जैसलमेर में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट है कि मजदूर किसान शक्ति संगठन किसके द्वारा स्थापित किया गया है? तो अरुणा रॉय के द्वारा। भारत में राजस्थान का जिप्सम उत्पादन में कौन सा स्थान है? तो पहला स्थान है। भारत की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की झील का नाम है सांबर।
बौद्ध धर्म का प्रवर्तक किसको माना जाता है? तो महात्मा बुद्ध को। बुला चौधरी किस खेल से संबंधित है? तो तैराकी से संबंधित है। बीकानेर में आज़ादी आंदोलन का जनक किसे माना जाता है? तो मेघाराम वेद को। बिजोलिया आंदोलन का पटाक्षेप किसके नेतृत्व में हुआ? तो माणिक्यलाल वर्मा के। बप्पा रावल को वीरप्रवंशीय किस प्रशस्ति में बताया गया है? तो वीर प्रवंशीय बताया गया है कुंभलगढ़ प्रशस्ति में बप्पा रावल को। प्रारंभ में बिजोलिया आंदोलन का नेतृत्व किया था साधु सीताराम दास ने। नेक्स्ट आता है कि प्रताप की सेना ने हरावल का नेतृत्व किसने किया था? तो हकीम सुर पठान ने किया था। नेक्स्ट आता है कि पृथ्वीराज के शासन प्रबंध संभालने के बाद उसका प्रथम सैनिक अभियान किसके विरुद्ध हुआ था? तो उसके चचेरे भाई थे नागार्जुन, उनके विरुद्ध में हुआ था। नेक्स्ट है कि पिछवाई कला के लिए कौन सा क्षेत्र जाना जाता है? तो नाथद्वारा राजसमंद, नाथद्वारा पड़ता है राजसमंद में, वो पिछवाई कला के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट है कि पश्चिमी विक्षोभों जिनमें शीतलकाल में राजस्थान में मावठ होती है का संबंध है भूमध्य सागर से। पट चित्रण को राजस्थानी में क्या कहा जाता है? तो पट चित्रण को कहा जाता है फड़ या फड़। निर्मल निकाय पुरस्कार दिया जाता है स्थानीय शहरी निकाय पे। नागभट प्रथम प्रतिहार के दादा का क्या नाम था? तो उनका नाम था रज्जिल। देश में नमक उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान का कौन सा स्थान है? तो देश में नमक उत्पादन में राजस्थान का आता है स्थान चौथा। दिवेर के युद्ध के पश्चात महाराणा प्रताप की नई राजधानी कौन सी थी? तो दिवेर का युद्ध होता है अक्टूबर पंद्रह में। उसके पश्चात महाराणा प्रताप ने अपनी राजधानी नई बनाया था चावंड को। थार के मरुस्थल का क्षेत्रफल कितना है? तो इसका क्षेत्रफल है तेईस इकतीस सौ वर्ग किलोमीटर। तराइन का मैदान वर्तमान में है तो करनाल में है तराइन का मैदान। टायर ट्यूब उद्योग राजस्थान में स्थापित है कांकरोली में। नेक्स्ट आता है कि जोधपुर में प्रथम जनगणना कब की गई थी? तो जोधपुर में प्रथम जनगणना हुई थी अठारह सौ इक्यासी में। जून माह में सूर्य किस जिले में लंबवत चमकता है? तो जून माह में चमकता है बांसवाड़ा पे। जालौर का कश्मीर किसे कहा जाता है? तो बड़गांव रानीवाड़ा, इसको जालौर का कश्मीर कहा जाता है। जमनालाल बजाज स्वयं को कौन सा गुलाम कहते थे? तो गुलाल नंबर चार कहते थे। चूलिया प्रताप किस नदी पर स्थित है? तो चूलिया है चंबल पे। चंबल राजस्थान में कहाँ प्रवेश करती है? तो चौरासी गढ़ के निकट है वो चंबल नदी भारत राजस्थान में प्रवेश करती है। गोपाल योजना में सामुदायिक स्वावलंबन की भावना है, इसका मुख्य उद्देश्य है कृत्रिम गर्भाधान के द्वारा पशु नस्ल में संवर्धन करना। गार्नेट सर्वाधिक कहाँ पाया जाता है? तो गार्नेट पाया जाता है टोंक में। खनन क्षेत्र में होने वाली आय की दृष्टि से राजस्थान का देश में स्थान है आठवां। कौन सा उत्सव चाँद दिखाई देने पर मनाया जाता है? तो चाँद दिखाई देने पर यहाँ पे ज़्यादातर जो हैं वो मनाए जाते हैं, जैसे करवा चौथ है वो, और बाकी जितने भी व्रत हैं वो सभी क्या उत्सव हैं वो चाँद देखने पे मनाए जाते हैं। कृष्णा कुमारी कहाँ की राजकुमारी थी? तो उदयपुर की थी। कृष्णा कुमारी थी उदयपुर की। कीर्ति स्तंभ के निर्माण योजना का सूत्रधार कौन था? तो कीर्ति स्तंभ के निर्माण की योजना का सूत्रधार था जेता।
किस विद्वान ने आठ सभ्यता का समृद्धि काल 1900 ईसा पूर्व से लेकर 1200 ईसा पूर्व तक माना है? तो उनका नाम है गोपीनाथ शर्मा। नेक्स्ट है कि किस महाविद्यालय का नाम अब सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय हो गया है? तो उसका नाम है अजमेर राजकीय महाविद्यालय। किस जनगणना वर्ष में जनसंख्या वृद्धि दर नकारात्मक थी? तो 1921 की जनगणना में। कालीबंगा संस्कृति की खोज उन्नीस सौ इक्यावन में सर्वप्रथम किसके द्वारा की गई थी? तो अमलानंद घोष के द्वारा की गई थी। कवि सूर्यमल मिश्रण की किस रचना में बूंदी के महाराजा राव सुरजन सिंह की उपलब्धियों का वर्णन किया गया है? तो वह है वंश भास्कर। इसमें सूर्यमल मिश्रण ने बूंदी के महाराजा राव सुरजन सिंह की उपलब्धियों का वर्णन किया है। कपिल मुनि की तपोभूमि जो अब राजस्थान का एक रमणीय स्थान भी है, तो वो कोलायत। एकलिंग महामात्य ग्रंथ का लेखन कार्य किस शासक के द्वारा पूरा किया गया था? महाराणा कुंभा के द्वारा। नेक्स्ट है कि ऊँट की खाल पर किया गया चित्रांकन किस चित्र शैली की विशेषता है? तो बूंदी शैली की विशेषता है। उत्तर भारत का एकमात्र रावण मंदिर है जोधपुर में। इनमें से कौन सा किला चिड़िया टूक पहाड़ी पर बना हुआ है? तो चिड़िया टूक पहाड़ी पे है मेहरानगढ़ का किला। आयताकार बुर्जिया किस उत्खनन स्थल से प्राप्त हुआ है? तो बालाथल से प्राप्त हुआ है आयताकार बुर्जिया। अशोककालीन गोल बौद्ध गोल बौद्ध मंदिर व स्तूप कहाँ प्राप्त हुए हैं? तो ये बीजक की पहाड़ी है जयपुर में, वहाँ से प्राप्त हुए हैं। अरावली पर्वत राजस्थान राज्य के कितने प्रतिशत भूभाग पर विस्तृत है? तो नौ प्रतिशत भूभाग पर स्थित है अरावली पर्वत। अनावृष्टि जनित अकाल को राजस्थान में क्या कहा जाता है? तो दुर्भिक्ष कहा जाता है। अक्षय तृतीया किस हिंदी माह में आता है? तो अक्षय तृतीया आता है वैशाख माह में। अमीर खुसरो ने किस दुर्ग के पतन के बाद कहा कि कुर्फ का गढ़ इस्लाम का घर हो गया है? तो रणथंभौर के दुर्ग के दुर्ग के बारे में कहा गया है कि अब कुर्फ का गढ़ इस्लाम का घर हो गया है। बिट्स इस कहाँ पे स्थित है? तो बिट्स है पिलानी झुंझुनू। उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में स्थापित मेवाड़ प्रजामंडल का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो बलवंत सिंह थे। मेजा बाँध किस नदी पे बना है? तो कोठारी नदी पे है। हाला झाले झालारी कुंडलिया की रचना किसने की थी? तो ईसरदास ने की थी। वेदों की ओर लौटो का नारा दिया था दयानंद ने। बाबा का भांगड़ा टापू किस जिले पर बसा है? तो जयसमंद झील पे है बाबा का भांगड़ा। नार नारेली तीर्थ नारेली तीर्थ कहाँ स्थित है? तो ये अजमेर में है नारेली तीर्थ। क्रिसमस डे मनाया जाता है पच्चीस दिसंबर को। हाथी गांव कहाँ स्थित है? तो हाथी गांव है कुंडा में। हरिभाऊ उपाध्याय ने महावीर प्रसाद द्विवेदी के साथ मिलकर कौन सी पत्रिका का संपादन किया था? तो सरस्वती पत्रिका है, उसका संपादन किया था। स्थलाकृति की दृष्टि से राजस्थान के किस प्रदेश को एक विशाल इंसेलबर्ग की संज्ञा दी गई है? तो आबू पर्वत खंड को दी गई है। सुकड़ी गुइया नदी के किनारे पे कौन सा शहर स्थित है? तो सोजत पाली स्थित है। सर्वोच्च शिखर गुरु शिखर की ऊंचाई कितनी है? तो छप्पन पचास फीट है। सर्वोच्च शिखर गुरु शिखर की ऊंचाई छप्पन पचास फीट है। सबसे अधिक नदियां किस संभाग में पाई जाती हैं? तो कोटा में पाई जाती हैं सबसे अधिक नदियां। संत जसनाथ जी का जन्म किस जिले में हुआ था? तो संत जसनाथ जी का जन्म हुआ था बीकानेर में। शुंग एवं कुषाणकालीन सभ्यता के अवशेष कहाँ मिले हैं? तो जोधपुरा से प्राप्त हुए हैं। वृक्षों को बचाने हेतु प्राणोत्सर्ग करने हेतु प्रसिद्ध खेजड़ली गांव राजस्थान के किस जिले में है? तो खेजड़ली गांव है जोधपुर में। वह राजपूत रानी कौन थी जिसने अपने सैकड़ों अनुयायियों के साथ अलाउद्दीन खिलजी के 1303 ईसा पूर्व में चित्तौड़गढ़ पर कब्जा करने पर जोहर कर दिया था? तो उनका नाम है पद्मिनी। वर्मीक्यूलाइट राजस्थान में कहाँ पर पाया जाता है? तो अजमेर में पाया जाता है। लोक अदालत की शुरुआत राजस्थान में सबसे पहले कहाँ हुई थी? तो कोटा में हुई थी उन्नीस सौ पिचहत्तर में। रॉक फॉस्फेट के राजस्थान में प्रमुख स्थान कौन से हैं? तो रॉक फॉस्फेट पाया जाता है झामर कोटड़ा उदयपुर में और बिरमानिया जैसलमेर में। रियासतों को भारत में सम्मिलित करने के लिए किसके नेतृत्व में रियासती मंत्रालय बनाया गया था? तो सर, सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में। राणा सांगा ने किस युद्ध में बाबर की सेना का हराया था? तो बयाना का युद्ध था उसमें। राज्य की कुल स्तरीय सीमा है उनसठ बीस किलोमीटर। राजस्थानी में लंबरदार का क्या अर्थ होता है? तो लंबरदार का अर्थ होता है किसी समूह का मुखिया। नेक्स्ट है कि राजस्थान विधानसभा चुनाव 2013 में महिला उम्मीदवारों की संख्या कितनी है? तो एक सौ सड़सठ है कुल। तो इस बार जो चुनाव हुए हैं उसमें कितनी है महिलाओं की संख्या वो आप कमेंट करके बताएंगे। राजस्थान राज्य में सर्वाधिक मसाले उत्पादित होते हैं। तो राजस्थान राज्य में सर्वाधिक मसाले उत्पादित होते हैं बारह में। राजस्थान राज्य में कपास की फसल के लिए कौन सी मिट्टी अधिक उपयुक्त है? तो काली मिट्टी। राजस्थान राज्य खनिज विकास निगम लिमिटेड के द्वारा संचालित जिप्सम उत्पादन की सबसे बड़ी खान है बिसरासर। नेक्स्ट आता है कि राजस्थान राज्य की जलवायु की मुख्य विशेषता होती है तापक्रम में अत्यंत निरंतरता दिखाई देती है। राजस्थान राज्य का एकमात्र ऐसा जिला जिसमें एक भी उप तहसील नहीं है तो वह है पाली। राजस्थान में सर्वप्रथम सूर्योदय किस जिले में होता है? तो धौलपुर में होता है। राजस्थान में शैव संप्रदाय की गद्दी कहाँ पे है? तो शैव संप्रदाय की गद्दी है उदयपुर में। राजस्थान में वल्लभ संप्रदाय की पांचवी एवं सातवीं पीठ कहाँ पे है? तो ये कामा भरतपुर में है। राजस्थान में रेगिस्तान किस क्षेत्र में पाया जाता है? तो पश्चिमी क्षेत्र में। राजस्थान में मिट्टी का सर्वाधिक अवनालिका अपरदन करने वाली नदी कौन सी है? तो उस नदी का नाम है चंबल। राजस्थान में बेंटोनाइट के भंडार कहाँ पे हैं? तो बेंटोनाइट के भंडार हैं झालावाड़ में। राजस्थान में पूर्ण मरुस्थल वाले जिले हैं जैसलमेर और बाड़मेर। राजस्थान में नागर शैली का सबसे भव्य मंदिर है सोमेश्वर।
राजस्थान में जेम स्टोन औद्योगिक पार्क किस जिले में स्थित है? तो जेम स्टोन औद्योगिक पार्क है जयपुर में। राजस्थान में गोगा जी का मेला कहाँ लगता है? तो गोगा जी का मेला लगता है गोगा मेड़ी में। नेक्स्ट है कि राजस्थान में कौन सा संप्रदाय है जिसमें राम की भक्ति व पूजा कृष्णा की भांति उन्हें रसिक नामक मानते हुए की जाती है? तो रामानुज संप्रदाय। नेक्स्ट है कि राजस्थान में किस स्थान पर 277 फुट ऊंची भगवान पद्म प्रभु की प्रतिमा स्थापित की गई है? तो पदमपुरा में स्थापित की गई है। राजस्थान में कहाँ पर शरद महोत्सव मनाया जाता है? तो शरद महोत्सव मनाया जाता है माउंट आबू में। राजस्थान में अद्भुतनाथ का मंदिर किस स्थान पे है? तो अद्भुतनाथ का मंदिर है नागदा में। राजस्थान में चूलगिरी का संबंध है जैन धर्म से। राजस्थान में स्त्रियों द्वारा कमर में एड़ी तक पहना जाने वाला वस्त्र कहलाता है घाघरा। राजस्थान में संत जाम्भोजी ने जिन उनतीस नियमों का प्रवर्तन किया उन्हें मानने वाले को कहा गया है विश्नोई। राजस्थान में रामस्नेही किसके उपासक हैं? तो राजस्थान में रामस्नेही निर्गुण निराकार ब्रह्मा के उपासक हैं। राजस्थान में ब्लू पोट्री का संबंध है प्रसिद्ध केंद्र है तो ब्लू पोट्री के प्रसिद्ध केंद्र है जयपुर। राजस्थान में पान मेथी के उत्पादन हेतु प्रसिद्ध जिला है नागौर। राजस्थान में दादू मोक्ष प्राप्ति के लिए आवश्यक समझते थे गुरु के द्वारा मार्गदर्शन पे। नेक्स्ट है कि राजस्थान में जाम्भोजी द्वारा प्रतिपादित उनतीस नियमों का पालन करने वाले अनुयायियों को विश्नोई कहते थे। राजस्थान में गर्मियों में होने वाली लगभग संपूर्ण वर्षा किन हवाओं से होती है? तो मानसूनी हवाओं से होती है। राजस्थान में कपास को ग्रामीण भाषा में कहा जाता है बनिया। राजस्थान में अनुप्रस्थ बालुका स्तूपों का सर्वाधिक विस्तार है बाड़मेर में। राजस्थान के हाड़ौती क्षेत्र में अत्यंत उमंग व उत्साह से मनाया जाने वाला त्यौहार है तो हाड़ौती में मनाते हैं दशहरा। राजस्थान के रेगिस्तानी क्षेत्र प्राग ऐतिहासिक काल के किस भाग का अवशेष है? तो टेथिस सागर के अवशेष हैं। राजस्थान के प्रथम महाराजा प्रमुख कौन थे? तो प्रथम महाराजा प्रमुख महाराज प्रमुख थे उत्तर महाराणा भूपाल सिंह थे प्रथम महाराज प्रमुख। राजस्थान के कौन से जिलों की पीतल पर मीनाकारी प्रसिद्ध है? तो जयपुर और अलवर की है पीतल पर मीनाकारी प्रसिद्ध। राजस्थान के किस जिले में ईसाई धर्मावलंबियों की संख्या सबसे अधिक है? तो अजमेर में है। राजस्थान के किस क्षेत्र में तांबे की खान है? तो खेतड़ी, खोहा दरीबा और सिंगाना में। राजस्थान के अब्दुल फजल के नाम से विख्यात इतिहासविद मोनोर्थ नैन्सी की जन्मस्थली है जोधपुर। नेक्स्ट है कि राजस्थान की मीराबाई की जन्मभूमि है मेड़ता सिटी। राजस्थान की पहली महिला सहस्त्र बटालियन किसके नाम पर होगी? तो हाड़ी रानी के नाम पे होगी।
राजस्थान की 1070 किमी लंबी पाकिस्तान से लगी सीमा का नाम है रेडक्लिफ रेखा। राजस्थान का सबसे व्यस्तम राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग आठ। राजस्थान का सबसे अधिक आर्द्र स्थान कौन सा है? तो सबसे अधिक आर्द्र स्थान है माउंट आबू, जो पड़ता है सिरोही में। राजस्थान का राज्य वृक्ष है खेजड़ी। राजस्थान का प्रथम चौहान राज्य कौन सा था? तो अजमेर था। राजस्थान का क्षेत्रफल कितना है? तो किलोमीटर और वर्ग मील में। वर्ग किलोमीटर में है तीन बयालीस दो सौ उनचालीस और वर्ग मील में है एक बत्तीस एक सौ उनचालीस। राजस्थान का एकमात्र जीवाश्म पार्क स्थित है ओक, ओकल गांव है जैसलमेर, वहाँ पे अकल गांव है जैसलमेर में, वहाँ पे जीवाश्म पार्क है। राजकुमारी कृष्णा से विवाह के लिए किन किन रियासतों के मध्य विवाद हुआ था? तो जोधपुर और जयपुर। यूनेस्को विश्व धरोहर में राजस्थान के कौन कौन से दुर्गों को शामिल किया गया है? तो चित्तौड़गढ़, गागरोन, रणथंभौर, आमेर, जैसलमेर और कुंभलगढ़ को। मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ, यह कथन किस रियासत के शासक का था? तो बांसवाड़ा रियासत के शासक का था। मेवाड़ के प्रथम शासक के रूप में किसे जाना जाता है? तो रानी पद्मिनी को जाना जाता है। मूसी महारानी की छतरी राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो मूसी महारानी की छतरी है अलवर में। मिट्टी की उर्वरकता एवं उत्पादकता को प्रभावित करने वाले मुख्य कारक हैं जैविक तत्व। माणिक्यलाल वर्मा को कहाँ का प्रधानमंत्री बनाया गया? तो माणिक्यलाल वर्मा को बनाया गया है संयुक्त राजस्थान संघ का प्रधानमंत्री। नेक्स्ट है कि महाराणा प्रताप का राज तिलक कब व कहाँ हुआ? तो महाराणा प्रताप का राज तिलक पंद्रह सौ बहत्तर में हुआ था गोकुंदा में। मर्यादा पुरुषोत्तम राम को किसका अवतार माना जाता है? विष्णु का। मंडोर के प्रतिहार शासकों का मूल पुरुष कौन था? तो हरिश्चंद्र। भारत में प्रथम जनगणना कब की गई? अठारह सौ बहत्तर में। भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना का नाम है भाखड़ा। बौद्ध मानते हैं बुद्ध निर्वाण दिवस को। बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था राम नारायण चौधरी ने। नेक्स्ट है कि बीजक की पहाड़ी, भीमजी की डूंगरी एवं महादेव जी की डूंगरी राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो यह है जयपुर में। बिजोलिया आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो बिजोलिया आंदोलन की शुरुआत हुई थी अठारह सौ सत्तानवे में। बसंत पंचमी कब मनाई जाती है? तो माघ शुक्ला पंचम को मनाई जाती है बसंत पंचमी। प्रेमचंद के अधूरे उपन्यास का नाम था मंगलसूत्र। प्रताप को हराने के लिए अंतिम प्रयत्न के रूप में अकबर ने किसे भेजा था? तो जगन्नाथ कछवाहा को भेजा था। नेक्स्ट है कि पृथ्वीराज चौहान एवं मोहम्मद गोरी के मध्य पहला युद्ध कहाँ हुआ था? तो तराइन के मैदान में हुआ था, जिसमें पृथ्वीराज चौहान की जीत हुई थी। और तराइन का जो द्वितीय युद्ध हुआ था वो मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के मध्य हुआ था और इसमें मोहम्मद गोरी की विजय हुई थी।
नेक्स्ट है कि पीतल में कौन सी धातु का मिश्रण होता है? तो पीतल में जस्ता और तांबा। पहले पहली नगर पालिका कहाँ स्थापित की गई? तो माउंट आबू में स्थापित की गई थी। परमहंस मंडली का संबंध राजस्थान में किससे है? तो परमहंस मंडली है जसनाथी संप्रदाय से। नीमड़ा हत्याकांड किस आंदोलन से संबंधी है? तो एक ही आंदोलन से। नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना धौलपुर में जनता को जागृत करने के लिए किस वर्ष की गई थी? तो नागरी प्रचारिणी सभा हुई थी 1934 में। देश में सर्वप्रथम राजस्थान पंचायत समिति एवं जिला परिषद अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ कहाँ लागू किया गया था? तो नागौर में। दुर्गापुरा केसर क्या है? तो दुर्गापुरा केसर तरबूज की उन्नत किस्म का नाम है। थार के रेगिस्तान के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत राजस्थान में है? तो अट्ठावन प्रतिशत। तराइन के प्रथम युद्ध का परिणाम क्या हुआ? पृथ्वीराज चौहान की विजय हुई थी। टिकोमेला एंडुलेटा वैज्ञानिक नाम होता है, तो टिकोमेला एंडुलेटा नाम है रोहिड़े का। राज जोधपुर में पहले राठौड़ों की राजधानी कहाँ थी? तो मंडोर थी। जूनागढ़ प्रशस्ति किसके द्वारा स्थापित की गई? तो राय सिंह के द्वारा स्थापित की गई थी। नेक्स्ट है कि जिन शिलालेखों में शासकों की यशोगाथा होती है उसे कहते हैं प्रशस्ति। जयपुर के कछवाहा राजवंश की आराध्य देवी है शीला देवी। नेक्स्ट है कि चौबीस बाणियाँ बाणियाँ किस लोक लोक देवता से संबंधित पुस्तक या ग्रंथ है? तो चौबीस बाणियाँ हैं रामदेव जी से संबंधित। चित्तौड़ के पार्श्वनाथ के मंदिर का निर्माण भरतपुरी आचार्य के उपदेश से किसने करवाया था? तो जयतल देवी ने करवाया था। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन की गोरा व बादल वीर राजपूत योद्धाओं का संबंध किससे है? तो गोरा और बादल वीर राजपूत योद्धाओं का संबंध है चित्तौड़ से। गुरड़े ग्रामीण पुरुषों के किस अंग का आभूषण है? तो गुरड़े है कान का आभूषण। खनिजों के संदर्भ में राजस्थान को कहा जाता है अजायब घर। कौन सा चित्रकार भीलों के चितेरे के रूप में विख्यात है? तो गोवर्धन लाल बाबा प्रसिद्ध है। केंद्रीय सूचा सूचना आयोग का मुख्यालय कहाँ पे है? तो केंद्रीय सूचना आयोग का मुख्यालय है दिल्ली में। कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता हैं जेता। किस शहर को राजस्थान का मैनचेस्टर कहा जाता है? तो भीलवाड़ा को कहा जाता है राजस्थान का मैनचेस्टर। नेक्स्ट है कि किस योजना के द्वारा लघु और सीमांत किसानों को सिंचाई कार्य में सहायता दी जाती है? तो जीवन धारा योजना के तहत। किस जिले को राजस्थान का सबसे शुष्क जिला माना जाता है? तो चूरू को माना जाता है। कालीबंगा सभ्यता के लोग किस लिपि का प्रयोग करते थे? तो सैंधव लिपि का प्रयोग करते थे। कवयित्री मीराबाई किस रियासत की पुत्रवधू थी? तो उदयपुर की पुत्रवधू थी। कबीरपंथी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो कबीरपंथी संप्रदाय के संस्थापक थे कबीर जी। एकलिंग जी के मंदिर के दक्षिणी द्वार की प्रशस्ति किसके समय उत्कीर्ण की गई थी? तो एकलिंग जी के मंदिर की दक्षिणी द्वार की प्रशस्ति है वो महाराणा रणमल के के समय में उत्कीर्ण की गई थी। नेक्स्ट है कि ऊँट के बीमार होने पर किस लोक देवता की पूजा की जाती थी? तो बापूजी की पूजा की जाती थी। उत्तर भारत की पहली सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज कहाँ स्थापित की गई? तो अजमेर में स्थापित की गई। इंदिरा लिफ्ट सिंचाई योजना राजस्थान के किस जिले में है? तो ये सवाई माधोपुर में है।
आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी? अठारह में। आठवीं शताब्दी का मानमोरी लेख किससे प्राप्त हुआ था? तो मानमोरी लेख प्राप्त हुआ था कर्नल जेम्स टोड को। अरावली पर्वत श्रृंखला का सर्वोच्च पर्वत शिखर है गुरु शिखर सत्रह सौ सत्ताईस मीटर है, माउंट आबू सिरोही में। अप्रैल 1923 में घटित ढाबी कांड किस किसान आंदोलन से संबंधित है? तो ढाबी कांड है वो बरड़ बरड़ किसान आंदोलन से संबंधित है। अग्नि नृत्य का उद्गम राजस्थान के किस जिले में हुआ? तो अग्नि नृत्य का उद्गम हुआ है जैसलमेर में। अकबर की चित्तौड़ विजय के उपरांत चलाए गए सिक्कों को क्या कहा गया? तो सिक्का एलची कहा गया था। कॉलेज ऑफ फीचर्स कहाँ स्थित है? तो ये उदयपुर में स्थित है। नेक्स्ट है कि 1938 में जोधपुर प्रजामंडल का नाम परिवर्तित कर कौन सा राजनीतिक संगठन गठित किया गया? तो मारवाड़ लोक परिषद। नेक्स्ट आता है कि ग्यारह सौ इक्यानवे, ग्यारह सौ बानवे के तराइन के युद्ध में किस चौहान शासक को आक्रमणकारी शहाबुद्दीन गौरी से लड़ना पड़ा था? तो पृथ्वीराज तृतीय को। फ्लोराइड खनिज के उत्पादन में राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? तो राजस्थान का स्थान है प्रथम। वेदों की ओर लौटो, यह नारा किसका है? तो दयानंद का नारा है वेदों की ओर लौटो। बीकानेर के राठौरान री ख्यात के लेखक हैं दयाल दास। परमहंसी मंडली राजस्थान के किस संप्रदाय से संबंधित है? तो जसनाथी संप्रदाय से संबंधित है। खुमाण रासो ग्रंथ की रचना किसने की थी? तो दलपति दलपति विजय ने। हिंदी भाषा की लिपि क्या है? तो हिंदी भाषा की लिपि है देवनागरी। हल्दी घाटी का विश्व प्रसिद्ध युद्ध किस नदी के किनारे लड़ा गया था? तो हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था बनास नदी के किनारे। स्थानांतरित बालू का स्तूपों को स्थानीय भाषा में पुकारा जाता है धरियन। सूखा संभाव्य विकास कार्यक्रम राजस्थान राज्य के किस क्षेत्र में लागू किया गया? तो पश्चिमी क्षेत्र में लागू किया गया। नेक्स्ट है कि सहकारी इसबगोल का कारखाना कहाँ स्थित है? तो ये आबू रोड में है सहकारी इसबगोल का कारखाना। सबसे कम अवधि तक मुख्यमंत्री रहने वाले नेता थे हीरालाल देवपुरा। संत जाम्भोजी ने राजस्थान में किस संप्रदाय की स्थापना की थी? विश्नोई संप्रदाय की। शेखावाटी के गांधी किसे कहा जाता है? तो बद्रीनारायण सोडानी को कहा जाता है शेखावाटी के गांधी। वृहत राजस्थान का प्रधानमंत्री कौन था? तो हीरालाल शास्त्री। वह शासक कौन था जिसने शासनकाल को चौहान शासनकाल का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो बीसल बीसल देव चतुर्थ को। वराहमिहिर के अनुसार जब राजस्थान में खेर एवं समी वृक्षों पर फूलों में असामान्य वृद्धि होती है तो उस वर्षा को क्या कहते हैं? तो वृक्ष वर्ष को क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है वृक्षों की वृद्धि। लोक देवता तेजाजी का प्रतीक क्या है? तो तेजाजी का प्रतीक है सर्प। लक्कड़ आओ कक्कड़ के नाम से किस नेता को जाना जाता है? तो जय नारायण वास को जाना जाता है लक्कड़ आओ कक्कड़। रूपाजी व करपाजी नामक किसान नेताओं का संबंध किस आंदोलन से है? तो रूपाजी व करपाजी नामक किसान आंदोलन का संबंध है बेंगू किसान आंदोलन से।
रामदेव जी लोक देवता का प्रसिद्ध स्थान है खेड़ापा जोधपुर। राज्य की कौन सी मिट्टी में सर्वाधिक नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है? तो नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है काली मिट्टी में। राजस्थान में सांकल का संबंध किससे है? तो पशु बांधने के लिए प्रयोग की जाने वाली लोहे की रस्सी को कहा जाता है सांकल। राजस्थान संगीत नाटक अकादमी कहाँ स्थित है? तो यह जोधपुर में स्थित है। राजस्थान राज्य में सर्वाधिक वर्षा किस महीने में होती है? तो जुलाई माह में होती है। राजस्थान राज्य में किस क्रांति को सरसों क्रांति का पर्याय माना जाता है? तो सरसे सरसों क्रांति, पीली क्रांति। नेक्स्ट है कि राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग का मुख्यालय कहाँ पे है? उदयपुर में स्थित है। राजस्थान राज्य की द्वितीय खनिज नीति कब घोषित की गई थी? तो अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में। अभी हाल ही में अशोक गहलोत ने अभी ये बताया बजट में कि अभी खनिज नीति और बनाई जाएगी। राजस्थान राज्य का कौन सा जिला खस एवं इतर उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो सवाई माधोपुर, भरतपुर। नेक्स्ट है कि राजस्थान में सर्वाधिक तहसीलों की संख्या किस जिले में है? तो जयपुर में स्थित है। राजस्थान में शैवमत से संबंधित राज परिवार था उदयपुर। राजस्थान में वित्तीय वर्ष 2012-13 में स्थिर कीमतों 2004-5 पर प्रति व्यक्ति आय कितनी थी? तो वो थी उनतीस हज़ार नौ सौ सत्रह रुपये। राजस्थान में लठमार होली मनाई जाती है महावीर जी। राजस्थान में मुसलमानों के द्वारा ताजिए निकाले जाते हैं मुहर्रम के अवसर पर। राजस्थान में बैराइट्स के विशाल भंडार कहाँ पाए जाते हैं? तो जगतपुरा उदयपुर में है बैराइट्स के विशाल भंडार। राजस्थान में पोखरण के पास रामदेवरा में कौन सा मेला भरता है? तो रामदेवरा का मेला भरता है। राजस्थान में नीलकंठ महादेव का मंदिर किस स्थान पे है? तो नीलकंठ महादेव का मंदिर है भैंसोरगढ़ में। राजस्थान में ज्वार का सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है? तो कोटा में होता है। राजस्थान में चने का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है हनुमानगढ़ में। राजस्थान में कौन सी कला एवं सांस्कृतिक मंडली ने उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत महोत्सव के आयोजन में वहां की जनता को अधिक आकर्षित किया था? तो मरुस्थली में मोर। राजस्थान में किस स्थान पर किशन विलास मंदिर है? तो किशन विलास मंदिर है कोटा में। राजस्थान में कागज पर जो चित्र उकेरे जाते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो उसे पाना कहा जाता है। राजस्थान में अरावली उत्तर पूर्व में किस जिले में प्रवेश करती है? तो राजस्थान में अरावली उत्तर पूर्व में झुंझुनू जिले से प्रवेश करती है। राजस्थान में तीज का त्यौहार मनाया जाता है श्रावण शुक्ला पूर्णिमा को। राजस्थान में स्थित चाकसू में शीतला माता का मेला कब भरता है? तो शीतला माता का मेला भरता है चैत्र कृष्ण अष्टमी को। राजस्थान में संत पीपा के अनुसार मोक्ष का प्रमुख साधन था तपस्या। राजस्थान में रामानुज संप्रदाय के संस्थापक थे जसनाथ जी। नेक्स्ट आता है कि राजस्थान में ब्लू पोटरी की चित्रकारी किन बर्तनों पर की जाती थी? तो कांच और चीनी के बर्तनों पर। राजस्थान राजस्थान में पूर्णतः बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो उसका नाम है बनास। राजस्थान में दादूपंथी संप्रदाय के प्रवर्तक कौन हैं? तो दादू दयाल हैं। राजस्थान में जाम्भोजी के द्वारा प्रतिपादित उनतीस नियमों का पालन करने वाले अनुयायियों को क्या कहलाए?
तो वे विश्नोई कहलाए। राजस्थान में गोकुल आठे मेला चैत्र सुदी अष्टमी को किस तिथि पर लगता है? तो कर्ण कृष्ण जन्माष्टमी को ये त्यौहार लगता है। नेक्स्ट है कि राजस्थान में काम के बदले अनाज में मजदूरी का भुगतान होता है अनाज के रूप में। राजस्थान में अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा की लंबाई है एक हज़ार सत्तर किलोमीटर। राजस्थान को मुख्य रूप से किन की, कितने भौतिक भागों में विभाजित किया गया है? तो भौतिक विभाग है चार। राजस्थान के लोक देवता गोगा जी का प्रतीक है सर्प। राजस्थान के प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष थे कृष्ण कुमार गोयल। राजस्थान के कौन से भाग में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो दक्षिणी पूर्वी भाग में। राजस्थान के किस जिले में दिलवाड़ा मंदिर है? तो सिरोही में है। राजस्थान के किस क्षेत्र में होली के अवसर पर पुरुषों के द्वारा वर्ताकार नृत्य हाथों में चंग लेकर किया जाता है? तो शेखावाटी क्षेत्र में। राजस्थान के एकीकरण का पहला स्वरूप 1948 में था मत्स्य संघ। राजस्थान की लंबाई कितनी है? तो पूर्व से पश्चिम है आठ सौ उनहत्तर की किमी और उत्तर से दक्षिण है 826 किलोमीटर। राजस्थान की पाकिस्तान के साथ लगने वाली अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई है 1070 किलोमीटर। राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा 1070 है। राजस्थान का सबसे शुष्क स्थान है फलोदी। राजस्थान का सबसे अधिक फेल्सपार किस जिले से प्राप्त होता है? तो फेल्सपार होता है अजमेर से। राजस्थान का लगभग कितना भूभाग उत्तरी पश्चिमी रेगिस्तान के अंतर्गत आता है? तो एक पॉइंट अट्ठासी लाख वर्ग किलोमीटर वाला भाग है वो उत्तरी पश्चिमी रेगिस्तान के अंतर्गत आता है। राजस्थान का प्रथम साइंस एवं मेडिकल विश्वविद्यालय है जयपुर में। राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो वह दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत है, प्रथम स्थान है राजस्थान का। राजस्थान का एकीकरण कब संपन्न हुआ था? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। राजपूतों की उत्पत्ति से संबंधित अग्निकुंड के सिद्धांत से किस वंश का उदय नहीं हुआ? तो राठौड़ों का नहीं हुआ है। यूरेनियम राजस्थान में कहाँ पर पाया जाता है? तो यूरेनियम पाया जाता है उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा और सीकर में। मैंगनीज राजस्थान के किस जिलों में पाया जाता है? तो मैंगनीज पाया जाता है बांसवाड़ा और उदयपुर में। मेवाड़ के महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को किस युद्ध में परास्त किया था? तो खातौली के युद्ध में परास्त किया था। मृदा की उर्वरा शक्ति को बनाए रखने के लिए कौन सी खाद प्रयुक्त की जाती है? तो गोबर व हरी खाद को प्रयुक्त किया जाता है। मिट्टी के निर्माण में सबसे अधिक महत्वपूर्ण कारक है स्थानीय जलवायु। माता कुंडा कुंडाली जी का मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो रश्मि चित्तौड़गढ़ में। महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक हुआ था गोकुंदा में। मल्लीनाथ पशु मेला बाड़मेर में आयोजित किया जाता है। मत्स्य प्रशिक्षण विद्यालय स्थित है उदयपुर में। भारत में प्रथम व्यवस्थित जनगणना पूरे भारत में कब की गई थी? अठारह सौ इक्यासी में। भारत की स्वाधीनता के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? क्लीमेंट क्लीमेंट एटली थे, जो लेबर पार्टी से थे। ब्रह्मा जी का मंदिर कहाँ स्थित है? तो ब्रह्मा जी का मंदिर है पुष्कर में। बेड़च नदी को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? तो आयड़ नदी भी कहते हैं बेड़च नदी को। बीजासन माता का मंदिर स्थित है इंद्रगढ़ बूंदी में। बीजासन माता का मंदिर है इंद्रगढ़ बूंदी में। बिजोलिया शिलालेख की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो जैन श्रावक थे लोलक, उनके द्वारा बिजोलिया शिलालेख की स्थापना की गई थी। बांगड़ की मीरा गौरीबाई का मंदिर स्थित है डूंगरपुर में। प्रोफेसर एच डी संकलिया के निर्देशन में जिस सभ्यता स्थल का उत्खनन हुआ वह कौन सी थी? तो एच डी संकलिया के निर्देशन में हुआ था आहड़ सभ्यता का उत्खनन। प्रतिहार नरेश कुक कुक का वर्णन कहाँ मिलता है? तो घटियाल के शिलालेख में मिलता है। पृथ्वीराज चौहान का समकालीन गढ़वाल शासक कौन था? तो जयचल गढ़वाल थे। पीली मिट्टी के क्षेत्र में कौन सी फसल अधिक बोई जाती है? तो मूंगफली बोई जाती है। पहले आम चुनाव में राजस्थान विधानसभा में कितनी सीटें थी? 160। पवन ऊर्जा के क्षेत्र में राजस्थान का कौन सा स्थान है? चौथा स्थान है। निमराना चिप सिप मत्स्य संघ में कब शामिल हुआ था? तो 18 मार्च 1948 को। नागौर जिले के मकराना में किस प्रकार का संगमरमर मिलता है? तो कैल्साइटिक संगमरमर मिलता है। दैनिक नवज्योति का प्रकाशन कब प्रारंभ हुआ था? 1936 में। दूध व खारा आंदोलन किस रियासत से संबंधित है? तो बीकानेर से संबंधित है। दक्षिणी राजस्थान की स्वर्ण रेखा किस नदी को कहा जाता है? तो माही नदी को कहा जाता है। तराइन के प्रथम युद्ध में किसकी विजय हुई थी? पृथ्वीराज पृथ्वीराज चौहान तृतीय की। ठूसी, बड़ा मोहरन, मंडली, हालरो आदि आभूषण संबंधित हैं गले से। जोधपुर राजस्थान राज परिवार की कुल देवी है नागणेची माता, जिसे चामुंडा देवी भी कहते हैं। जैतसर कृषि फार्म की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में किस देश के सहयोग से की गई थी? तो रूस के सहयोग से की गई थी। जिप्सम राजस्थान में सर्वाधिक कहाँ पर पाया जाता है? नागौर में। जयपुर जिले में मानपुरा माचेड़ी विकसित किया गया है लेदर कॉम्प्लेक्स के रूप में। चौमासा कौन सी फसल कहलाती है? तो जायद की फसल को कहा जाता है चौमासा फसल। चित्तौड़गढ़ में कीर्ति स्तंभ का निर्माण किसने कराया था? तो कीर्ति स्तंभ का निर्माण करवाया था राणा कुंभा ने। ग्रीष्म ऋतु में सर्वाधिक आंधियां राजस्थान के किस जिले में चलती हैं? तो गंगानगर में चलती हैं। गुहिल वंश की प्रारंभिक राजधानी थी नागदा। नेक्स्ट आता है कि खनिजों का अजायब घर किस राज्य को कहा जाता है? तो राजस्थान को कहा जाता है खनिजों का अजायब घर। कौन सा चित्रकार भैंसों के चितेरों के रूप में विख्यात है? तो परमानंद चोयल। केंद्रीय कॉफी अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो बलहोनूर कर्नाटक में स्थापित है। कुचामन ख्यात के पर कुचामनी ख्यात के प्रवर्तक हैं लच्छीराम। नेक्स्ट है कि किस शासक के शासनकाल में पिछोला झील का निर्माण एक बंजारे के द्वारा किया गया था? तो राणा लाखा। किस राजपूत राजा ने हरिनाथ, सुंदरदास एवं जगन्नाथ जैसे विद्वानों को संरक्षण प्रदान की थी? तो आमेर के महाराजा थे मान सिंह। किस धर्म का प्रचार प्रसार राजस्थान में प्राचीन काल में अधिक हुआ था? तो वैदिक धर्म का। कालीबाई जिसने डूंगरपुर पुलिस के हाथों अपने अध्यापक को बचाने में अपने प्राण दे दिए, वह कहाँ की रहने वाली थी? तो वह रास्तापाल की रहने वाली थी। कान्हड़देव कहाँ का शासक था? तो जालोर के शासक थे। करौली प्रजामंडल की स्थापना 1938 में किसके द्वारा की गई थी? तो त्रिलोकचंद माथुर के द्वारा की गई थी। Annals and antiquities of Rajasthan के रचयिता हैं कर्नल जेम्स टोंड।
ऊँट श्रृंगार का वर्णन किस गीत में किया गया है? तो गोरबंद में किया गया है। उत्तरी भारत का प्रथम सर्प उद्यान कहाँ स्थित है? तो कोटा में अवस्थित है। इसरो कॉम्प्लेक्स का शिलान्यास हाल ही में राजस्थान के किस शहर में किया गया है? जोधपुर में किया गया है। आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। आदि वराह की उपाधि किस राजपूत शासक ने धारण की थी? तो मिहिर भोज ने धारण की थी आदि वराह की उपाधि। अरावली पर्वत श्रृंखला की राजस्थान में कुल लंबाई है 550 किलोमीटर। अभ्रक राजस्थान में सर्वाधिक पाया जाता है भीलवाड़ा और उदयपुर में। अग्निबाण समाचार पत्र का प्रकाशन जयप्रकाश नारायण के द्वारा कब किया गया था? तो अग्निबाण समाचार पत्र का प्रकाशन किया गया था जयप्रकाश नारायण के द्वारा सन 1936 में। नेक्स्ट आता है कि अकबर के चित्तौड़ पर आक्रमण के समय किसके नेतृत्व में हजारों राजपूतों ने मुगल सेना का मुकाबला किया था? तो वीर जयमल और पत्ता के नेतृत्व में। आईआईटी राजस्थान कहाँ स्थित है? तो आईआईटी राजस्थान है जोधपुर में। 22 जून 1908 में चित्तौड़गढ़ में रासमी परगना स्थित मातृकुंडिया नामक स्थान पर कौन सा आंदोलन प्रारंभ हुआ था? तो जाट किसान आंदोलन प्रारंभ हुआ था 22 जून 1908 को। 1207 में किसने आमेर के मीणाओं को पराजित करके आमेर के कछवाओं की राजधानी बनाया था? तो कोकिल देव ने। नेक्स्ट आता है कि रानी केतकी की कहानी के रचयिता कौन है? तो इंसा अल्लाह खां है रानी केतकी की कहानी के रचयिता। शुभ लक्ष्मी योजना का संबंध है कन्या जन्म पर उपहार योजना से। ब्रज महोत्सव का आयोजन राजस्थान के किस जिले में होता है? तो भरतपुर में होता है। पृथ्वीराज विजय पुस्तक के लेखक हैं जियानक। गुड फ्राइडे किस धर्म से संबंधित है? तो ईसाई धर्म से संप्रदाय से संबंधित है गुड फ्राइडे। हिंदी साहित्य समिति भरतपुर के संस्थापक कौन थे? तो जगन्नाथ अधिकारी। नेक्स्ट आता है कि हल्दी घाटी के पास स्थित खमनोर गाँव के रक्त तलाई के मैदान में ग्वालियर के किस राजकुमार ने अपने प्राण उत्सर्ग की जिसकी समाधि वहाँ पे स्थित है? तो राम सिंह तंवर ने। स्वतंत्रता आंदोलन में अहम भूमिका निभाने वाले स्वतंत्रता सेनानी लादूराम जोशी का जन्म किस जिले में हुआ था? तो लादूराम जोशी का जन्म हुआ था सीकर में। सूखे की सबसे कम आवृत्ति राजस्थान में किस जिले में रही है? चित्तौड़गढ़ में। सागर का कौन सा भाग राजस्थान के निकट है? तो कच्छ की खाड़ी। समाचार पत्र दैनिक नवज्योति शुरू हुआ था उन्नीस में। संत जाम्भोजी ने राजस्थान में किस संप्रदाय की स्थापना की थी? तो संत जाम्भोजी ने की थी विश्नोई संप्रदाय की स्थापना। शेखावाटी क्षेत्र का प्रमुख नृत्य है गीदड़। वृहत राजस्थान के राज प्रमुख कौन थे? तो महाराजा मानसिंह। नेक्स्ट आता है कि वह शिलालेख जिसमें बासठ श्लोक वेदवर्मा के द्वारा रचित हैब तथा बप्पा से लेकर समर सिंह तक के मेवाड़ शासकों का वर्णन है तो वह है आबू का शिलालेख। वर्तमान राजस्थान कब अस्तित्व में आया था? तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। लोक देवता की राज्य क्रांति का जनक माना जाता है देवनारायण जी को। नेक्स्ट आता है कि लच्छू महाराज का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो लच्छू महाराज का संबंध है कथक नृत्य से। रेगिस्तान का कल्प वृक्ष है खेजड़ी। रामानुजाचार्य किसके अनुयायी थे? तो रामानुजाचार्य हैं वो वैष्णव धर्म के अनुयायी थे।
नेक्स्ट है कि राज्य चुनाव आयोग का प्रमुख राज्य निर्वाचन आयुक्त होता है, इसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो इसकी नियुक्ति की जाती है राज्यपाल के द्वारा। राजस्थान में रोजड़ा किसे कहते हैं? तो एक पशु का नाम है रोजड़ा। राजस्थान संघ का 25 मार्च 1948 को उद्घाटन कहाँ किया गया था? तो कोटा में किया गया था। रामानुजाचार्य किसके अनुयायी थे? तो वैष्णव धर्म के अनुयायी थे। राज्य चुनाव आयोग का प्रमुख राज्य निर्वाचन आयुक्त होता है, इसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राज्यपाल के द्वारा की जाती है। राजस्थान में रोजड़ा किसे कहते हैं? तो एक पशु का नाम है। राजस्थान संघ का 25 मार्च 1948 को उद्घाटन किया हुआ था कोटा में। नेक्स्ट है कि राजस्थान राज्य में किस विधानसभा में पहली बार इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से मतदान कराया गया था? तो बारहवीं विधानसभा में। राजस्थान राज्य में केंद्रीय भू संरक्षण बोर्ड का कार्यालय स्थित है कोटा में। राजस्थान राज्य में अंगूरों का सर्वाधिक उत्पादन होता है गंगानगर में। राजस्थान राज्य की स्थलीय सीमा की लंबाई उनसठ बीस किलोमीटर है। राजस्थान राज्य का कौन सा नगर तस्तरीनुमा बेसिन पर बसा हुआ है? तो उदयपुर है। राजस्थान में सर्वाधिक प्राचीन चित्रित ग्रंथ है जैसलमेर पुस्तक भंडार में मिलते हैं। राजस्थान में संत धन्ना का जन्म कहाँ हुआ था? तो संत धन्ना का जन्म हुआ था धुवन गांव, धुवन गांव पड़ता है टोंक में, वहां पे जन्म हुआ था संत धन्ना का। राजस्थान में विदेशी पर्यटकों को सबसे अधिक आकर्षित करने वाला क्या लगता है? तो पुष्कर। राजस्थान में लहरिया और पोमचा प्रसिद्ध है जयपुर के। राजस्थान में मेग मैंगनीज हेतु सबसे बड़ा उत्पादक जिला कौन सा है? तो मैंगनीज है बांसवाड़ा। राजस्थान में ब्यावर बादशाह मेले के प्रसिद्ध है। बूंदी में कौन सा मेला प्रसिद्ध है? तो कजली तीज का मेला बूंदी का प्रसिद्ध है। राजस्थान में पोखरण के पास रामदेवरा में कौन सा मेला भरता है? तो रामदेव जी का मेला भरता है। राजस्थान में नृत्य नाटक सूरदास एवं शंकरिया किस पेशेवर जाति से संबंधित रखते हैं? तो वह सपेरा जाति से संबंधित रखते हैं। नेक्स्ट है कि राजस्थान में डूंगरपुर और बांसवाड़ा को पृथक करने वाली नदी है माही नदी। राजस्थान में चलने वाले शुष्क और धूल भरी हवाएं कहलाती हैं लू। राजस्थान में कौन से शिवालय में तीन स्वयंभू शिवलिंग विराजमान है? तो नीलकंठ शिवालय में। राजस्थान में किसान आंदोलन का जनक माना जाता है विजय सिंह पथिक को। राजस्थान में काला पत्थर बहुतायत में कहाँ पाया जाता है? तो सिरोही में पाया जाता है। राजस्थान में अलाउद्दीन खिलजी की मस्जिद किस स्थान पे है? तो अलाउद्दीन खिलजी की मस्जिद है जालोर में। राजस्थान में तीजोत्सव का आयोजन किस जिले में होता है? तो जयपुर में होता है। राजस्थान में स्थित मरुस्थल को किस नाम से जाना जाता है? तो मरुस्थल को जानते हैं थार का मरुस्थल के नाम से। राजस्थान में सबसे अधिक सिंचाई किन जिलों में होती है? तो सर्वाधिक सिंचाई होती है श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ में। राजस्थान में राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान स्थित है जयपुर में। नेक्स्ट आता है कि राजस्थान में भील आंदोलन के प्रेरणा कौन है? तो भील आंदोलन के प्रेरणा है गुरु गोविंद गिरी। राजस्थान में प्रसिद्ध मीनाकारी थेवा कला का संबंध है प्रतापगढ़ से। नेक्स्ट आता है कि राजस्थान में दादूजी का स्मारक कहाँ पर बना है?
तो दादू जी का स्मारक है नारायणा जयपुर में। राजस्थान में जो सबसे प्राचीन सिक्के प्राप्त हुए हैं वे क्या कहलाते हैं? तो वे आहत मुद्राएं कहलाती हैं। राजस्थान में गोबर से घर की दीवारों व चबूतरे पर क्या बनाया जाता है? तो सांझी बनाया जाता है। राजस्थान में किस त्यौहार पर खेजड़ी की पूजा की जाती है? तो दशहरे पे की जाती है। राजस्थान में अन्न का भंडार किसे कहा जाता है? तो श्री गंगानगर को। राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? तीस मार्च को मनाया जाता है। राजस्थान के लोक देवता मल्लीनाथ जी का मुख्य मंदिर स्थित है तिलवाड़ा में। राजस्थान के भीलवाड़ा जिले में किस संप्रदाय की पीठ स्थित है? तो रामानुज संप्रदाय की। राजस्थान के क्षेत्रफल का कितना भूभाग रेगिस्तानी है? तो लगभग दो तिहाई भाग है वो रेगिस्तानी है। राजस्थान के किस जिले में राज्य सरकार सबसे अधिक पशु मेलों का आयोजन करती है? तो नागौर। राजस्थान के किस जिले का क्षेत्रफल सबसे ज्यादा है? तो जैसलमेर का क्षेत्रफल है वो सबसे ज्यादा है। राजस्थान के एकीकरण के चतुर्थ चरण का उद्घाटन सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा कहाँ पर किया गया था? जयपुर में। राजस्थान की सबसे बड़ी एवं निरंतर बहने वाली नदी कौन सी है? चंबल। राजस्थान की पाकिस्तान से लगने वाली सीमा रेखा को कहा जाता है रेडक्लिफ रेखा। राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगने वाली जिले कौन कौन से हैं? तो चार जिले हैं, बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर और गंगानगर। राजस्थान का सर्वाधिक उपजाऊ भौतिक विभाग है पूर्वी मैदानी भाग। राजस्थान का सबसे अधिक वर्षा वाला जिला है झालावाड़। राजस्थान का वर्तमान स्वरूप अस्तित्व में आया था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। राजस्थान का प्रवेश द्वार एवं पूर्वी द्वार कहलाता है भरतपुर। राजस्थान का खजुराहो कहा जाता है तो किराड़ू का मंदिर है बाड़मेर में, उसे कहा जाता है राजस्थान का खजुराहो। राजस्थान का एकीकरण हुआ था तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को। नेक्स्ट है कि राजसमंद झील का निर्माण महाराणा राज सिंह ने कब करवाया था? तो राजसमंद झील का निर्माण करवाया था राज सिंह ने सोलह सौ बासठ में। रण नृत्य राजस्थान के किस क्षेत्र में पुरुषों के द्वारा हाथों में तलवार लेकर किया जाता है? तो मेवाड़ क्षेत्र में होता है रण नृत्य। मोटा राजा उदय सिंह ने अपनी पुत्री का विवाह किस मुगल शासक के साथ में किया था? जहांगीर के साथ में। मेवाड़ के महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को किस युद्ध में परास्त किया था? तो खातिले खातौली के युद्ध में परास्त किया था। मेजा बांध राजस्थान में कौन सी नदी पर बनाया गया है? तो कोठारी नदी पे बना है मेजा बांध। मिर्जा राजा जयसिंह का संबंध है कछवाहा वंश से। मानगढ़ धाम स्थित है बांसवाड़ा में। महाराणा प्रताप की छतरी है बांडोली में। महात्मा गांधी की हत्या के सतह में संदेह में नजरबंद किए जाने वाले अलवर के दीवान कौन थे? तो उनका नाम है डॉक्टर एन बी खर्रे। मत्स्य संघ का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? तो एन वी गाडगिल के द्वारा किया गया था। भारत सरकार ने राजस्थान की सड़कों के आधुनिकीकरण के लिए किस बैंक से सहायता ली है? तो विश्व बैंक से सहायता ली है। भारत के प्रथम गृह मंत्री जिन्होंने राजस्थान का उद्घाटन किया तो उनका नाम है सरदार वल्लभ भाई पटेल। ब्रिटिश सरकार ने जैसलमेर के साथ नमक संधि कब की थी? 1860 में। बणेश्वर व गलियाकोट किस नदी के किनारे बसे हुए हैं? तो बणेश्वर और गलियाकोट है माही नदी के किनारे। बिसल देव की प्रेमिका राजमती कहाँ के शासक की पुत्री थी? तो वो मालवा की शासक की पुत्री थी। बिश्नोई समाज के संस्थापक हैं जाम्भोजी। बागोर सभ्यता का उत्खनन कार्य किसके निर्देशन में हुआ था? तो बागोर सभ्यता का उत्खनन हुआ था डॉक्टर वी एन मिश्र के निर्देशन में। प्लास्टर ऑफ पेरिस के निर्माण में किस खनिज का उपयोग होता है? जिप्सम का प्रयोग होता है। प्रतिहार शासकों के काल में प्रयुक्त मंदिर स्थापत्य शैली का नाम क्या है? तो वह है गुर्जर प्रतिहार शैली। पृथ्वीराज तृतीय का जन्म कब कहाँ हुआ था? तो पृथ्वीराज तृतीय का जन्म हुआ था अनहल पाटन में। पुराणों की संख्या अठारह है। पहले राजपूत राजा जिसने अकबर की अजमेर यात्रा के दौरान अधीनता स्वीकार की थी तो वे थे भारमल। पवन की दिशा के समकोण पर बनने वाले बालू का स्तूप को कहा जाता है अनुप्रस्थ बालू का स्तूप। नुकीली नाक, लंबा कद, खींचा हुआ वक्षस्थल, पारदर्शी वस्त्रों का अंकन, ये किस चित्रशैली की विशेषता है? तो ये किशनगढ़ शैली की विशेषता है। नाथ संप्रदाय की प्रमुख गद्दी राजस्थान में किस स्थान पे है? तो वो जोधपुर में है। धनोप माता का मंदिर कहाँ स्थित है? तो धनोप माता का मंदिर स्थित है भीलवाड़ा। दूसरा जलियांवाला बाग कांड से संबंधित स्थित स्थल नीमूचाणा किस जिले में है? तो नीमूचाणा है अलवर में। दयानंद सरस्वती ने सत्यार्थ प्रकाश की रचना राजस्थान में कहाँ की थी? तो सत्यार्थ प्रकाश की रचना की थी उदयपुर में। तराइन के युद्ध का विस्तृत विवरण किस ग्रंथ से प्राप्त होता है? तो पृथ्वीराज रासो से प्राप्त होता है। डांग प्रादेशिक विकास बोर्ड का कार्यक्षेत्र कौन सा है? तो कोटा और भरतपुर संभाग। जोधपुर राज परिवार की कुल देवी मानी जाती है नागनेण जी माता, जिसे हम चामुंडा देवी भी कहते हैं। जैन आचार्य हरिभद्र सूरी का जन्म होता है चित्तौड़गढ़ में, चित्तौड़ में। जिस अभिलेख में शाकंभरी के चौहान शासकों की उपलब्धियों का वर्णन मिलता है वह है बिजोलिया का अभिलेख। जयपुर में कछवाहा राजवंश की आराध्य देवी है शीला देवी। चौरासी खंभों वाली छतरी स्थित है बूंदी में। चित्तौड़ का किला किसने बनवाया था? तो चित्रांगद मौर्य ने बनाया था सातवीं शताब्दी में। घड़ियालों की शरण स्थली किसे कहा जाता है? तो चंबल को कहा जाता है। गुहिल वंश के बप्पा से लेकर कुंभा तक की विस्तृत वंशावली एवं उनकी उपलब्धियों का वर्णन कहाँ मिलता है? तो कीर्ति स्तंभ के लेख में मिलता है। खाटू श्याम जी का मेला लगता है सीकर में। कौन सा धर्म सनातन धर्म है? तो हिंदू धर्म है, वो है सनातन धर्म। केसरिया नाथ जी का मेला चैत्र सुदी अष्टमी को कहाँ पर लगता है? तो केसरिया नाथ जी का मेला लगता है मेवाड़ के धुलेव गांव में। नेक्स्ट है कि कुंभलगढ़ से गोकुंदा के मध्य स्थित पठार को किस नाम से जाना जाता है? तो कुंभलगढ़ से जो गोकुंदा है उसके मध्य जो पठार है उसे कहते हैं बोराट का पठार। किस शासक को मानवों का खंडहर व सैनिकों का भग्नावशेष कहा जाता है? तो महाराणा सांगा को। किस राजस्थानी रियासत में प्रधानमंत्री को मुसाहिब कहा जाता है? तो जयपुर रियासत में। किस नदी के प्रवाह क्षेत्र को राजस्थान में छप्पन का मैदान कहते हैं? तो माही के मैदान को। कालीसिंध व अहू नदियों के संगम स्थल पर गागरोन दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? तो डोड परमार ने करवाया था।
नेक्स्ट है कि कानबेलियों की स्त्रियों के द्वारा भीख मांगते समय राजस्थान में किए जाने वाले नृत्य जिसमें चंग का प्रयोग किया जाता है तो वह है बांगड़िया। कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली नदी का नाम है माही नदी। एशिया की सबसे बड़ी ऊन की मंडी लगती है बीकानेर में। ऊपरमाल क्या है? चित्तौड़गढ़ और भीलवाड़ा की पठारी भूमि है, उसे कहा जाता है ऊपरमाल। उदयपुर के उत्तर पश्चिम में स्थित पहाड़ियों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? तो स्थानीय भाषा में कहा जाता है मगरा। नेक्स्ट है कि इस्लाम धर्म का पवित्र ग्रंथ कौन सा है? तो इस्लाम धर्म का पवित्र ग्रंथ है कुरान। आलमजी की राजस्थान के किस किस में लोक देवता के रूप में पूजा जाता है? तो बाड़मेर में आलमजी को राजस्थान में लोक देवता के रूप में पूजा जाता है। आदि वराह की उपाधि धारण करने वाला शासक है मिहिर भोज। नेक्स्ट है कि अरावली प्रदेश को कितने उप प्रदेशों में विभक्त किया गया है? तो अरावली प्रदेश को तीन उप प्रदेशों में विभक्त किया गया है। अभ्रक व तांबा उत्पादन में राजस्थान का स्थान है दूसरा। नेक्स्ट है कि अघोरी जो शमशानों में रहते हैं, संबंधित होते हैं कपालिक। अकबर के द्वारा महाराणा प्रताप से मैत्री स्थापित करने के लिए गठित तृतीय शिष्टमंडल का नेतृत्व किसने किया था? तो भगवंत दास ने किया था। जगतगुरु रामानंदाचार्य राजस्थान संस्कृत यूनिवर्सिटी कहाँ पे स्थित है? तो यह है जयपुर में। तेईस सितंबर 1912 को लॉर्ड हार्डिंग पर वर्धमान विद्यालय जयपुर के जिस विद्यार्थी ने बम फेंका वह था जोरावर सिंह। 1519 ईस्वी में गागरोन के युद्ध में मालवा के किस शासक पर राणा सांगा ने निर्णायक विजय प्राप्त की थी? तो महमूद पे की थी। कंवर सेन किससे संबंधित हैं? तो योजनाकार से संबंधित है कंवर सेन। सत्य सब विधाओं का मूल है, यह कथन किसका है? तो सत्य सब विधाओं का मूल है, यह है आर्य समाज का। भूरी क्रांति खाद्यान्न संस्करण से संबंधित है। पृथ्वीराज विजय ग्रंथ की रचना किसने की है? तो जयानक ने ग्रंथ रचा है पृथ्वीराज विजय। जैसलमेर का गुंडाराज के लेखक हैं सागरमल गोपा। हिंदू धर्म के बाद किस धर्म के लोगों की संख्या अधिक है? मुसलमान। हल्दी घाटी के युद्ध को किस विद्वान ने खमनोर का युद्ध कहा है? तो हल्दी घाटी के युद्ध को कहा है खमनोर का युद्ध अब्दुल फजल ने। स्वतंत्रता के पश्चात राजस्थान के पहले एवं एकमात्र प्रधानमंत्री बनाए गए हीरालाल शास्त्री। सूखा की सर्वाधिक आवर्ती राजस्थान में किस जिले में है? तो जैसलमेर में। सातवीं शताब्दी में अजमेर दुर्ग की स्थापना किसने की? तो अजमेर दुर्ग की स्थापना की थी अजयपाल ने। सम्राट पृथ्वीराज चौहान तृतीय के पिता कौन है? तो सम्राट पृथ्वीराज चौहान तृतीय के पिता है सोमेश्वर। संत रजब रजब जी की प्रधान गद्दी है सांगानेर में। नेक्स्ट है कि शेखावाटी में ग्राम कटराथल में अप्रैल 1934 में किसके नेतृत्व में हजारों जाट महिलाओं ने किसान आंदोलन में भाग लिया था? तो किशोरी देवी के नेतृत्व में। वैष्णव संप्रदाय की दो मुख्य गद्दियाँ राजस्थान में कहाँ पे हैं? तो नाथद्वारा और कोटा में है। बागेश्वरी के नाम से कौन जानी जाती हैं? तो रमाबाई को कहा जाता है वागेश्वरी। वर्तमान राजस्थान का निर्माण की तिथि है एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। लोक देवता बाबा रामदेव जी का जन्म स्थान है उडगू। लावा ठिकाने को जयपुर रियासत में कब शामिल किया गया था?
तो लावा ठिकाने को जयपुर रियासत में शामिल किया गया था जुलाई 1948 में। रेगिस्तान का जल महल बटाडू कुआँ स्थित है तो बटाडू का कुआँ है बाड़मेर में। रायपुर का प्रधान पुस्तक लेखक है कुलदीप एम शर्मा। राज्य में किस खनिज की संभावनाएँ सबसे अधिक हैं? तो खनिज तेल व गैस की अधिक संभावनाएँ हैं। राजस्थानी लोक कला में कपड़ों पर निर्मित चित्रों को कहते हैं पटचित्र। राजस्थान संघ का अंतिम निर्माण कब हुआ था? तो राजस्थान संघ का अंतिम निर्माण हुआ था 18 अप्रैल 1948 में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि राजस्थान राज्य में महिलाओं के हितों को संरक्षित एवं समुन्नत करने की दृष्टि से राज्य महिला आयोग का गठन कब किया गया था? तो राज्य महिला आयोग का गठन हुआ था उन्नीस सौ निन्यानवे में। राजस्थान राज्य में चंबल और माही बेसिन में पाई जाने वाली मिट्टी है काली मिट्टी। नेक्स्ट है कि राजस्थान राज्य में अधिक सूखा एवं अकाल पड़ने पर आधारभूत कारण है अनियमित, अपर्याप्त और अनिश्चित वर्षा। नेक्स्ट है कि राजस्थान राज्य के एकीकरण के दौर में सिरोही के राजस्थान में कब शामिल किया गया था? तो सिराई सिरोही को शामिल किया गया था षष्ठ चरण में। राजस्थान राज्य का कौन सा भौतिक प्रदेश टेथिस सागर का अवशेष है? तो पश्चिमी मरु प्रदेश है, वो टेथिस सागर का अवशेष है। राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है माउंट आबू। राजस्थान में संत धन्नाजी ने धार्मिक आंदोलन में बड़ा योगदान दिया। वे किसके शिष्य थे? तो धन्नाजी थे रामानंदी के शिष्य। राजस्थान में विश्वजीत गुरुकुल बनाया जा रहा है पाली में। राजस्थान में लाख के आभूषणों, खिलौनों और कलात्मक वस्तुओं का निर्माण कहाँ पर होता है? उदयपुर में। राजस्थान में मेले किसके प्रतीक हैं? राजस्थान में मेले सभी धार्मिक चिन्हों के प्रतीक होते हैं। राजस्थान में भीलों का कुंभ मेला कहाँ लगता है? तो बणेश्वर वणेश्वर शिव मेला। राजस्थान में प्रथम सहकारिता समिति कहाँ स्थापित की गई? तो प्रथम सहकारिता समिति स्थापित की गई थी भिनाई में। राजस्थान में नोहर तहसील गंगानगर में कौन सा प्रसिद्ध मेला लगता है? तो गोगा जी का मेला लगता है नोहर तहसील गंगानगर में। राजस्थान में तेजाजी का मेला लगता है परबतसर में। राजस्थान में चांदी की खान कहाँ पे है? तो जावर और रामपुरवा आंगुचा, जावर उदयपुर में और रामपुरवा आंगुचा है वो भीलवाड़ा। राजस्थान में खजुराहो के समान काम क्रीड़ाओं के चित्रण के लिए प्रसिद्ध मंदिर समूह है क्रीड़ाऊ क्रीड़ाऊ का मंदिर समूह है। राजस्थान में कुआँ खोदने से पहले किस देवता की आराधना की जाती है? तो जल देवता की। राजस्थान में किन वनों वनों का अभाव है? तो शंकुधारी वन है वो नहीं पाए जाते। राजस्थान में आदिवासियों का सबसे आस्था केंद्र जहाँ मेला लगता है तो बणेश्वर डूंगरपुर। राजस्थान में पत्थर का विमान कहाँ बना हुआ है? तो राम बैकुंठनाथ मंदिर पुष्कर में। राजस्थान में स्थित मेवाड़ राजकुल के आराध्य देव माने जाते हैं एकलिंग एकलिंगेश्वर। राजस्थान में सर्वप्रथम विभिन्न राजवंशों का इतिहास लिखना किसने प्रारंभ किया था? तो मोहनोत नैणसी ने। राजस्थान में लगभग 1800 गुप्तकालीन सिक्के कहाँ से मिले हैं? तो बयाना से प्राप्त हुए हैं। राजस्थान में भेड़ की सर्वश्रेष्ठ नस्ल भारतीय मेरिनो कहाँ कहाँ है? तो यह तो मैं भारतीय मेरीनो को कहा जाता है चौकला। राजस्थान में प्रसिद्ध वेली कृष्ण रुक्मणी की रचना किसने लिखी है? तो वेली कृष्ण रुक्मणी लिखी है राठौड़ पृथ्वीराज ने। राजस्थान में दाबू प्रिंट के लिए प्रसिद्ध स्थान है आकोला। राजस्थान में झीलों की नगरी किस शहर को कहा जाता है? उदयपुर को। राजस्थान में औरंग प्रभु के अनुयायी अधिकतर किस जिले में हैं? तो वो जयपुर में है। राजस्थान में किस मिट्टी का क्षेत्र सर्वाधिक है? तो रेतीली मिट्टी का। राजस्थान में अभ्रक का उत्पादन होता है भीलवाड़ा में। राजस्थान निर्माण के प्रथम चरण में मत्स्य संघ नाम रखने का सुझाव किसने दिया था? तो मत्स्य संघ ना, नाम रखने का सुझाव दिया था के एम मुंशी ने। राजस्थान के लोक संत जाम्भोजी का जन्म कहाँ हुआ था? तो जाम्भोजी का जन्म हुआ था पीपासर नागौर में। राजस्थान के भौगोलिक क्षेत्र को राजस्थान का नाम कब दिया गया था? तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। राजस्थान के चौथे वित्त आयोग का गठन किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो बी डी कल्ला के अध्यक्षता में। राजस्थान के किस जिले में सूर्य की किरणों का तिरछापन सर्वाधिक होता है? श्रीगंगानगर। राजस्थान के किस जिले का मुख्यालय सर्वाधिक पाक सीमा के नजदीक है? तो श्रीगंगानगर का है। राजस्थान के कितने जिलों की सीमाएँ किसी देश अथवा राज्य की सीमा से नहीं लगती हैं? तो आठ जिले हैं, उनकी सीमाएँ किसी राज्य से भी नहीं लगती हैं और किसी जिले से भी नहीं लगती हैं। राजस्थान की सबसे ऊंची झील कौन सी है? तो वह है नक्की झील। राजस्थान की प्रथम चीनी मिल कहाँ पे स्थापित की गई थी? तो भोपाल सागर में। राजस्थान की आकृति है विषमकोणीय चतुर्भुज। राजस्थान का सर्वाधिक ठंडा स्थान है माउंट आबू। राजस्थान का सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान भी है माउंट आबू। राजस्थान का वह जिला जिसकी सीमा गुजरात एवं पाकिस्तान से लगती है, तो गुजरात और पाकिस्तान से लगती है बाड़मेर की। राजस्थान का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? भरतपुर को। राजस्थान का खजुराहो कहा जाता है केडाड़ू मंदिर को। राजस्थान का एक ऐसा जिला जिसमें कोई भी एनएच नहीं गुजरता है तो वह है झुंझुनू। राजस्थान लोक सेवा आयोग की स्थापना कब हुई थी? 20 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। रणकपुर प्रशस्ति का सूत्रधार कौन था? तो रणकपुर प्रशस्ति के सूत्रधार थे देपाक। मोर ध्वज व निहालचंद किस चित्र चित्रकला शैली से संबंधित हैं? तो मोर ध्वज व निहालचंद है किशनगढ़ शैली से संबंधित। मेवाड़ महोत्सव कब व कहाँ आयोजित किया जाता है? तो अप्रैल में आयोजित होता है उदयपुर में। मेजा बांध किसमें है? तो भीलवाड़ा में है। मीठे पानी की एशिया की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो वह है जयसमंद झील। मारवाड़ राज्य में जन जागृति का नायक कौन है? तो जयनारायण व्यास। नेक्स्ट आता है कि महाराणा प्रताप की बांडोली में स्थित छतरी किस बांध के किनारे बनी हुई है? तो केजड़ बांध के किनारे बनी हुई है। महात्मा गांधी ने किसी ड्रीम डबल डिस्टिल की संज्ञा दी है? तो नीमूचना हत्याकांड को। मत्स्य संघ को उन्नीस सौ उनचास में राजस्थान का भाग किस तिथि को बनाया गया था? पंद्रह मई को। भारतवर्ष में प्रथम विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी पंतनगर में। भारत के प्राचीन टाटानगर के नाम से विख्यात राजस्थान के पुरातत्व स्थल रेड में एक किसका एशिया का सबसे बड़ा भंडार मिला है? तो प्राचीन सिक्के का भंडार मिला है। रेड पड़ता है टोंक में। ब्लू पोट्री के लिए प्रसिद्ध है जयपुर। बैराट की पहाड़ी में कौन सी नदी निकलती है? तो बैराट की पहाड़ी से निकलती है बाणगंगा। बिसल देव की वीरता, पराक्रम एवं राजमती के साथ प्रेम का वर्णन किस कवि ने अपनी कृति बिसल देव रासो में की है? तो नरपति नालय ने। विश्नोई समाज के संस्थापक हैं जाम्भोजी। बाड़मेर प्रिंट किस नाम से जाना जाती है? तो बाड़मेर प्रिंट जानी जाती है अजरक प्रिंट के नाम से। फरिश्ता के अनुसार अलाउद्दीन खिलजी का जालोर पर द्वितीय आक्रमण किस वर्ष में हुआ था? तो 1308 में हुआ था। प्रथम राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? तो अमर सिंह राठौड़ थे। पृथ्वीराज राठौड़ किस भाषा में रचनाएं लिखते थे? तो डिंगल भाषा में लिखते थे। पुरातत्व के लिए महत्वपूर्ण धूलकोट नामक स्थान कहाँ पे स्थित है? तो धूलकोट है उदयपुर में। पांचना बांध है करौली में। पशु पक्षी फल फूल वृक्ष आदि का चित्रण किस शैली में अधिक व विश्वसनीय हुआ है? तो बूंदी शैली में हुआ है। नौलखा बावड़ी कहाँ पे है? डूंगरपुर में। नाथ द्वारा के द्वारा राधा नाथ द्वारा का राधा कृष्ण नृत्य परंपरा का नृत्य जो पुरुष महिलाओं के द्वारा युगल रूप में होली के अवसर पर किया जाता है, वह नृत्य कौन सा है? तो वह है डांग नृत्य। धर्म का सर्वमान्य अर्थ होता है जो धारण किया जाए। देश का एकमात्र अभ्यारण्य जो भेड़ियों के लिए प्रसिद्ध है एवं जहाँ पर भेड़िए प्रजनन करते हैं तो वह कुंभलगढ़ अभ्यारण्य। दलपति विजय के द्वारा रचित ग्रंथ खुमान रासों में मेवाड़ के किस शासक की उपलब्धियों का वर्णन है? तो महाराजा राज सिंह की उपलब्धियों का वर्णन है। ताम्रयुगीन संस्कृति की जननी किस पुरास्थल को कहा जाता है? गणेश्वर को। डुंगे डिग्गीपुरी के राजा किसे कहा जाता है? तो डिग्गीपुरी के राजा है श्री कल्याण जी। जोधाबाई का वास्तविक नाम था हरकाबाई। जैन धर्म की वह शाखा जिसके साधु वस्त्र नहीं पहनते बल्कि नंगे रहते हैं तो दिगंबर शाखा की। जिस जहांगीर महल के लेख से हमें जहांगीर की मेवाड़ विजय का उल्लेख मिलता है वह जहांगीरी महल कहाँ स्थित है? तो जहांगीरी महल है पुष्कर में। जयपुर सहित भारत के पांच स्थानों पर वेधशालाएं जयपुर के शासक सवाई जयसिंह ने की थी, जिनमें जयपुर के जंतर मंतर की स्थापना कब की गई थी? सत्रह सौ सत्ताईस में। चौहान राजवंश का संस्थापक शासक कौन था? वासुदेव चौहान। जैन धर्म की वह शाखा जिसके साधु वस्त्र नहीं पहनते बल्कि नंगे रहते हैं तो दिगंबर शाखा के। चित्तौड़ का नाम खिजराबाद किस मुगल शासक ने रखा था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। घिया पत्थर राजस्थान में कहाँ पाया जाता है? तो भीलवाड़ा व उदयपुर में। गेव सागर स्थित है तो गेव सागर है डूंगरपुर में। खारी मिट्टी में कौन सी वनस्पति उग सकती है? तो लवण अवरोधी घास। कौन सा नृत्य राजस्थान में फतेह फतेह कहते हुए किया जाता है? तो अग्नि नृत्य। केसर सिंह बाहर की मृत्यु कब हुई थी? चौदह अप्रैल 1941 को। कुल देवी बाण माता की आराधना राजस्थान में कहाँ पर होती है? तो मेवाड़ में होती है। किस शिलालेख में चौहानों को वत्स गोत्र का ब्राह्मण कहा गया है? तो बिजोलिया का शिलालेख में। नेक्स्ट आता है कि किस राज्य ने साइना नेहवाल को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो आंध्र प्रदेश ने।
किस पुरातत्वीय स्थल पर जोते हुए खेत का साक्ष्य प्रमाण मिला है? तो जोते हुए खेत के प्रमाण मिले हैं कालीबंगा में। किस आयोग की सिफारिश पर आबू दिलवाड़ा तहसील एवं अजमेर मेवाड़ा क्षेत्र को राजस्थान में मिलाया गया है? तो राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश पर। कालीबंगा का उत्खनन किसके निर्देशन में हुआ था? तो बी के थापर एवं बीबी लाल के निर्देशन में। करक रेखा राजस्थान के किस जिले से छूती हुई गुजरती है? तो दो जिले हैं, डूंगरपुर और बांसवाड़ा। ऐतिहासिक अलोरा गुफाएं किसके इसके समीप स्थित हैं? तो औरंगाबाद के समीप हैं अलोरा की गुफाएं। ऊपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो विजय सिंह पथिक के द्वारा की गई थी ऊपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना। उदयपुर क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा है मेवाड़ी। इस्लाम धर्म के प्रवर्तक हैं मोहम्मद साहब। आहड़ की खोज किस विद्वान ने की थी? तो आर सी अग्रवाल ने। आधुनिक राजस्थान का निर्माता किसे माना जाता है? तो आधुनिक राजस्थान के निर्माता हैं मोहनलाल सुखाड़िया। अरावली श्रेणी की दूसरी अधिकतम ऊंचाई की चोटी कौन सी है? तो शेर है, पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर ऊंचाई है। अमर शहीद नानक जी भील का संबंध किस स्थान से है? तो अमर शहीद है नानक जी भील, उनका संबंध है बूंदी से। अचल दासरी वचनिका नामक ऐतिहासिक रचना में कहाँ के शासकों का वर्णन है? तो गागरोन के शासकों का वर्णन है। अकबर ने अपनी 1570 की नागौर यात्रा के समय जोधपुर दुर्ग किसको सुपुर्द किया था? तो राय सिंह को सुपुर्द किया था। M B M engineering college कहाँ पे स्थित है? तो ये जोधपुर में है। उनतीस नियम किस संप्रदाय के हैं? बिश्नोई संप्रदाय के। पंद्रह सौ छिहत्तर में हल्दी घाटी के युद्ध में अकबर की सेना का नेतृत्व किसने किया था? राजा मानसिंह ने। केला देवी का मंदिर स्थित है करौली में। सत्य सब विधाओं का मूल है किस समाज के द्वारा कहा गया है? आर्य समाज के द्वारा। मल्लीनाथ जी का पशु मेला कहाँ लगता है? तिलवाड़ा में। बन्ना क्या है? एक स्थानांतरित कृषि का नाम है। जैसलमेर का गुंडाराज के लेखक हैं सागरमल गोपा। राजस्थान में प्राकृतिक आपदा से प्रभावित लोगों को राजीव विशेष आवास योजना के तहत कितने रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी? तो पचपन हजार रुपये की। राजस्थान में पत्थरमार होली के लिए प्रसिद्ध है बाड़मेर। राजस्थान में दरियापंथ का धार्मिक स्थान है रेड टोंक। राजस्थान में चांदी के गोले दागने हेतु चर्चित दुर्ग कौन सा है? तो चूरू का किला। राजस्थान में खारे पानी की झीलों में सागर के अवशेष हैं, टेथिस सागर के अवशेष हैं। राजस्थान में कुंभ मेले का आयोजन आदिवासी किस महीने में करते हैं? तो माघ महीने में करते हैं। राजस्थान में किस आदिवासी जाति के लोग मेलों पर अपना साथी चुनते हैं? तो सहरिया जाति के लोग अपना साथी चुनते हैं। राजस्थान में ईश्वर की कृपया प्राप्त करने के लिए वल्लभ संप्रदाय के लोग प्रयुक्त करते हैं पुष्टि शब्द का। राजस्थान में बाला दुर्ग किस जिले में स्थित है? तो बाला दुर्ग है अलवर में। राजस्थान में हीरे की खान स्थित है केसरपुरा में। राजस्थान में सर्वाधिक दीर्घकाल तक चलने चलने वाला आंदोलन कौन सा था? तो सर्वाधिक दीर्घकाल तक चला था बिजोलिया आंदोलन। राजस्थान में लहरिया और पोमचा प्रसिद्ध है जयपुर का। राजस्थान में मार्बल नगरी के नाम से मशहूर शहर का नाम है किशनगढ़।
राजस्थान में बनास नदी का उद्गम स्थल है खमनोर की पहाड़ियाँ। राजस्थान में दासी संप्रदाय के संस्थापक कौन है? मीराबाई। राजस्थान में टंगस्टन की खानें कहाँ स्थित हैं? तो टंगस्टन की खानें हैं डेगाना नागौर में। राजस्थान में गौड़ीय संप्रदाय के संस्थापक हैं गौरांग महाप्रभु। राजस्थान में किस स्थान पर दादू दयाल जी का स्मारक बना हुआ है? तो दादू दयाल जी का स्मारक बना हुआ है नारायणा जयपुर में। राजस्थान में अरावली पर्वतमाला का विस्तार उत्तर में कहाँ तक है? तो उत्तर में खेतड़ी तक है। राजस्थान में पृथ्वी के किस क्षेत्र में स्थित है? तो राजस्थान पृथ्वी के उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। राजस्थान के लोक संत पीपा के अनुसार मोक्ष का प्रमुख साधन होता है तपस्या। राजस्थान के मरुस्थलीय प्रदेश जालोर में शादी के समय माली, ढोली, सरगड़ा और भील के लोग थाकना शैली में कौन सा नृत्य करते हैं? तो ढोल नृत्य करते हैं। राजस्थान के जिले बांसवाड़ा और डूंगरपुर के मध्य के भूभाग को क्या कहा जाता है? तो मेवल कहा जाता है। राजस्थान के किस जिले में सूर्य किरणों का तिरछापन सर्वाधिक है? तो श्री गंगानगर। राजस्थान के किस जिले की सीमा मध्य प्रदेश को स्पर्श नहीं करती? तो सिरोही की। राजस्थान के किस जिलों में बौद्ध अनुयायियों का संकेंद्रण अधिक रहा है? तो अजमेर और जयपुर। राजस्थान की सर्वाधिक लंबी सीमा किस राज्य में से लगती है? तो मध्य प्रदेश से। राजस्थान की प्रथम सूती वस्त्र मिल कहाँ पर स्थापित की गई थी? ब्यावर में। राजस्थान की कला, साहित्य एवं संस्कृति में सर्वाधिक योगदान है राजपूतों का। राजस्थान का सर्वाधिक लू और आंधी वाला जिला है श्रीगंगानगर। राजस्थान का सबसे कम वर्षा वाला जिला है जैसलमेर। राजस्थान का वह जिला जिसकी सीमा सर्वाधिक जिलों से लगती है पाली आठ जिलों से लगती है। राजस्थान का प्राचीनतम शिलालेख कौन सा है? तो बड़ली का शिलालेख। राजस्थान का गैजेटियर कहा किसे कहा जाता है? तो मारवाड़ रा परगनारी विगत, इसको कहा जाता है राजस्थान का गैजेटियर। राजस्थान का कौन सा जिला प्रस्तुत मूर्ति के लिए जाना जाता है? जयपुर जिला। राजस्थान इतिहास के लिए कौन सा एक निर्णायक युद्ध रहा है? तो खानवा का युद्ध। रणथंभौर का युद्ध किसके मध्य हुआ? अलाउद्दीन खिलजी और राणा हमीर के मध्य हुआ था रणथंभौर का युद्ध। मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय है उदयपुर में। मेवाड़ राज्य की संकटकालीन राजधानी थी चावंड। मेरी इक्यावन कविताएँ के लेखक कौन है? तो अटल बिहारी वाजपेयी, मेरी इक्यावन। मीनाकारी की सर्वोत्कृष्ट कृतियाँ राजस्थान में कहाँ तैयार की जाती हैं? तो उदयपुर में। मार्बल नगरी के नाम से मशहूर शहर का नाम है किशनगढ़। महाराणा प्रताप का निधन कहाँ हुआ? चावंड में हुआ था। महाराणा महान भारतीय मरुस्थल फैला हुआ है। पाकिस्तान की सीमा के सहारे कच्छ की खाड़ी से पंजाब तक विस्तृत है मरुस्थल। मत्स्य संघ को वृहत राजस्थान में किस किस समिति की सिफारिश पर मिलाया गया था? तो शंकर राव देव समिति है, उसकी सिफारिश पर मिलाया गया था। नेक्स्ट है कि भारतीय कृषि विभाग ने राजस्थान में मिट्टियों का वर्गीकरण किस आधार पर किया है? तो मिट्टी की उर्वरता के आधार पर किया है। भारत छोड़ो आंदोलन का राजस्थान के किस शहर में सूत्रपात हुआ है? तो जोधपुर से सूत्रपात हुआ है। भरतपुर का संबंध किस राजघराने से है? तो जाट राजघराने से है।
बेराट में किस सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो मौर्यकालीन सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं। बिसलपुर बाँध किस नदी पर बनाया गया है? तो बनास नदी पे बना हुआ है बिसलपुर बाँध। बीकानेर का कौन सा शासक अकबर और जहांगीर दोनों की सेवा में रहा? तो उनका नाम है राय सिंह। बाड़मेर में स्थित गोलाकार पहाड़ियों को कहा जाता है नकोड़ा पर्वत। बड़ी मात्रा में मालव सिक्के व आहत मुद्राएँ कहाँ से प्राप्त हुई हैं? तो नगर से प्राप्त हुई हैं। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की शुरुआत वर्ष में हुई थी तो शुरुआत हुई थी 2000 में। पृथ्वीराज रासो के अनुसार राजपूतों की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? तो पृथ्वीराज रासो के अनुसार हुई है अग्निकुंड से। पुरावशेषों के संरक्षण हेतु संग्रहालय की स्थापना कहाँ की गई? तो कालीबंगा में की गई है। पायराइट्स राजस्थान में सर्वाधिक कहाँ पाए जाते हैं? तो सादिलपुर सीकर में। पश्चिमी मरुस्थलीय भूभाग में जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो चालीस प्रतिशत है। नौगांव, नौगांवा के जैन मंदिर कहाँ स्थित है? तो नौगांवा के जैन मंदिर है अलवर में। नाथद्वारा के श्रीनाथ जी मंदिर में किस भगवान की प्रतिमा है? तो भगवान श्री कृष्ण की। नमी रोकने में सर्वाधिक प्रभावशाली मिट्टी है काली मिट्टी। देश की एकमात्र टंगस्टन की खान राज्य में कहाँ स्थित है? तो डेगाना नागौर में। दादू दयाल के दो विख्यात शिष्य जिन्होंने राजस्थान में प्रसिद्धि प्राप्त की तो उनका नाम है सुंदर जी और रज्जब जी। तारागढ़ का किला कहाँ स्थित है? तो तारागढ़ का किला है अजमेर में। डूंगरशाही ओढ़नी राजस्थान में किस कला से संबंधित है? तो डूंगरशाही ओढ़नी है वाटिका। ज्वाला माता का मंदिर कहाँ स्थित है? तो ज्वाला माता का मंदिर है जोबनेर में। जैसलमेर के स्वतंत्रता सेनानी और प्रजामंडल आंदोलन के कार्यकर्ता सागरमल गोपा का देहावसान कैसे हुआ? तो जेल में हत्या हो गई थी उनकी। जिस नदी का जल अरब सागर में प्रवाहित नहीं होता है तो वह है खारी। जल में किसकी अधिकता से मिट्टी क्षारीय हो जाती है? तो सोडियम कार्बोनेट की अधिकता से। चौहान वंश का प्रथम शासक कौन था? तो वासुदेव चौहान। चित्तौड़ किले के निर्माता शासक चित्रांगद का संबंध किस राजवंश से था? तो मौर्य राजवंश से। घोटारू व मणिहारी का संबंध है खनिज तेल। गोगाजी लोक देवता का प्रसिद्ध स्थल कौन सा है? तो गोगामेड़ी जो है हनुमानगढ़ में। खुम्बी, छत्रक व कुकुरमुता किसके उपनाम है? तो मशरूम के उपनाम है। कौन सी नदी खंबात की खाड़ी में गिरती है? तो माही नदी। केसरी सिंह बारहट ने मेवाड़ के महाराणा फतेह सिंह को दिल्ली दरबार में जाने से रोकने के लिए चेतावनी रा चुंगटिया लिखकर कब भेजा था? तो 1903 में। कुशलगढ़ ठिकाना राजस्थान में कब शामिल किया गया था? 25 मार्च 1948 को। किस शैली पर मुगल प्रभाव अधिक पड़ा है? तो आमेर शैली पर। किस लेख में यह बताया गया है कि चौहान सूर्यवंशी थे? तो हरिकेली नाटक है, उसमें यह बताया गया है कि चौहान थे सूर्यवंशी। किस पुरातत्वीय स्थल का प्राचीन नाम मालव नगर था? तो नगर का। किस एक्ट में लड़की के विवाह की उम्र 18 वर्ष निर्धारित की गई? तो शारदा एक्ट आया था 1930 उसके तहत। कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ है काली चूड़ियाँ। कर्क रेखा राजस्थान के किस जिलों को छूती है? तो डूंगरपुर और बांसवाड़ा। ओसिया में अवशेष पाए गए हैं सौ के ऊपर जैन ब्राह्मण मंदिरों के।
ऊसर भूमि किसे कहते हैं? तो खारी एवं लवणीय भूमि को कहा जाता है ऊसर भूमि। उदयपुर प्रजामंडल से संबंधित महिला कौन है? तो नारायणी देवी वर्मा। इसबगोल का मुख्य उत्पादक जिला है जालोर। आहड़ के ताम्रपत्र से हमें क्या जानकारी मिलती है? गुजरात के शासक भीमदेव के समय में मेवाड़ पर गुजरात का अधिकार था, इसके बारे में हमें जानकारी मिलती है। आधुनिक राजस्थान के निर्माता माने जाते हैं तो मोहनलाल सुखाड़िया। अलाउद्दीन के आक्रमण के समय रणथंभौर का शासक कौन था? तो अलाउद्दीन के समय आक्रमण के समय रणथंभौर के शासक थे हमीर। ये कुछ आपके बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे, आपके एग्जाम में बहुत महत्वपूर्ण रहेंगे। Okay, thank you for watching my video.